राजस्तान का जिलेवार अध्यना आज हम स्टार्ट कर रहे हैं तो दोस्तों यहां पर इस्क्रीन पर आपको देख रहा होगा, यह राजस्तान है, राजस्तान का मैंफ है टोटल इसमें 33 प्रेटरी जीले हैं और आगे पन देखें तो भारत के अंदर रास्तान की स्थिद्दी क्या heaven यह आपको दिख रहा होगा भारत के अंदर राजस्तान साइड में है और इस प्रकार की इस्तिती है तो दोस्तों सबसे पहला कुछन ही आता है बहुत से जो स्टुडेंट होता है बहुत ही कमजोर है या जीके का अध्यन अभी करना स्टार्ट किया है तो उनके लिए भी यह हिंदुस्तान में राजस्तान से सम्मंद में जो राज्ये है उन राज्यों की संक्या है पांच पहला जो राज्ये है अब दोस्तों बहुत ही इंपोर्टेंट बाद में अब बता रहा हूँ पहला जो राज्ये है वो है पंजाब दूसरा है हरियान तीसरा है सोता है मद्य परदेश, पांच वाय गुजरात, यह मेप में आपको दिख रहा होगा, अब इसमें आगे हम जानते हैं, यह जो पंजाब है, पंजाब से राजस्तान में जा सकते हैं, राजस्तान से डायट दिल्ली में नहीं जा सकते हैं, वह सी बार हम यह गल्दी कर देते है यहां से अपन हन्मानगर होता है पंजाब में एंट्री करते हैं हरियाना से एंट्री करते हैं जुन्जुनु की तरफ से कर लेते हैं बेरोड के अलवर की तरफ से कर लेते हैं और मध्य प्रदेश में एंट्री करते हैं कोटा से प्रताबगर से बहुत से जीले हैं इसमें आगे हम पढ़ेंगे जब डीपली अध्यन करेंगे उत्तर प्रदेश में भी ह आज्य होगे राजस्तान के अब आगे हम इसकी सिथी देखते हैं तो दोस्तों आपको ये राजस्तान दिख रहा होगा अब यहां से आप देख सकते हैं जिसा में आपको बताया कि हमें एंट्री करनी पंजाब में तो स्री गंगानगर यहां पर है तो गंगानगर किस से संब पंजाब बॉर्डर पे जो अपना जिला है ऐसा भी कुशन बनता है वो कौन सा है वो है गंगानगर ऐसे कुशन बनता है कि हर्याना बॉर्डर पे कौन सा जिला है वो है अलवर ऐसा कुशन बनता है कोटा से कौन संबंद है वो जिला है MP से संबंद जो कोटा रखता है वो है क देपुर होते हुए हम गुजरात में निकल सकते हैं और भी जिले आते हैं इस प्रकार से हम अब समस्तने हैं कि राजस्तान का जो पूरा ओवर्यू है तो यहां आपको सपष्ट दिख रहा होगा किस प्रकार से राजस्तान बसा हुआ है किस प्रकार से राजस्तान का एक साइड के पाँच राज्जे है और दूसरी साइड में राजास्तान के क्या है पाकिस्तान तो यहां पहले कि आ प्रकार से राश्तान बना हुआ है ऐसा इमेज अगर आपके दिमाग में आएगा छपेगा ये तो आपको डेफिनेटली एक्जाम में कता ही दिक्कत नहीं होगी इस टाइप के कुशन सोल करने में जिसे मालोग कुशन आजाता है जुन जुनु जिले से कौन से राज्ये की सीमा टच करती है तो आपको सोचने की जरुत नहीं पड़े क्यों कि आपने देखा वह ये जुन-जुनु रहा और जुन-जुनु के साइड में क्या है हरियाना जुन-जुनु के साइड में क्या नहीं है एमपी नहीं है जुन-जुन की साइड में अब आपसे ओप्सन आ गया है चितोडगर जिले से कौन से राज्य की सीमा लगी हुई है चितोडगर जिले से मैंने आपको बता है कौन से राज्य की लगी है मद्देपटेश की क्योंकि ऐसा नक्सा आपके दिमाह में बनता है जब आप इनको रटने लग जाता है तो दोस्तों जियोगराफी जो है वो रटी नहीं जाती है और ऐसे हजार कुशन बनते हैं जैसे आपसे पूँच लिया जाए जैसल मेर से कौन सी बॉर्डर लगती है तो वो हो जाएगी पाइकस्तान की बॉर्डर लेकिन है बहुत इजी कुशन है सबको आ जाएगा लेकिन आपसे पूँच लिया जाए गंगा नगर से कौन सी बॉर्डर लगती है कौन से राज्य के लगती है और कौन से देश के लगती है तो वो आंसर होगा अपना कौन सा होगा पंजाब तो राज्य है और पंजाब ही दूसरा राज्य है पर वो दूसरा पंजाब का उनसे पंजाब लगता है यानी हनुमानगड में जो वोडर है वह है पंजाब की वह पंजाब है हिंदूस्तान वाला पंजाब जो की हमारा भारत का पंजाब है और उदर आगे जाते हैं तो आता है सिर्षा सिर्षा को आप जानते होंगे एक घटना से मैं आपको पताता हूं सिर्षा में भी बहुत बड़ा वो संत थे कोई उनके वहाँ पर उपद्रव हुआ था तो सिर्षा का नाउम से बहुत फ्हमुस हो जाता है सिर्षा रास्तान से ज्यादा दूरी पर नहीं रास्तान बोर्ड कौन से राज्य का है तो आप बोर्डर में आँक मीच के आँक बंद करके देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि हाँ हर्याना अलवर के जश्ट बगल में हर्याना एक राज्य है अलवर एक रास्तान का जिला है तो इसका बोर्डर कहां से अब आप जैसे रटने अब उद्यपुर से कहां जाते हैं अमदाबाद जाते हैं अमदाबाद कहा है गुजरात में हैं तो उद्यपुर से गुजरात है डूंगरपुर से गुजरात है बांसबड़ा से गुजरात है तो इस प्रकार गुजरात से कितने जिले लगे हुए हैं एक दो तीन चार पा तो उसना ऐसे मेप से अगर आप पढ़ेंगे तो आपको इजिली समझना जागा एंपी से कित्ते इजिली लगे हुए हैं मद्यप्रदेश अपने लिगा हुआ है दोलपूर करोली सवाह मादूपूर बारा जालावाड कोटा भी एंपी से लगा हुआ है अब थोड़ा आपन पढ़ते हैं राजस्तान भारत का गणराज्य का सेत्रपल के आदार पर सबसे बड़ा राज्य यह सबको पता होगा इसके पच्चिम में पाकिस्तान पच्चिम में पाकिस्तान आगे दक्षिन मैं गुज्र दक्षिन नीची है ना दक्षिन को दक्षिन मत बोलो दक्षिन को उपनें का होता है नीचे Ну भारत के सबसे नीचे चेहन नहीं है तो यहां से आपको गुझरात याद आगए होगे लोजिक्स लेल ऐसे एसे याद करो अपको दक्षण में गुजरात दक्षण पूरु में मद्देपरदेश जाएगा जाए है अगे जैते हैं, उत्तर में पंजाब उत्तर कहां होता है, सबसे उपर उत्तर होता है, नौर्ट उपर होता है, साउथ नीच नीचे होता है और उत्तर पूरु में हरियाना लगा हुआ है और उत्तर पूरु में ही लगा हुआ है क्योंकि ये बगल में है तो बगल तो हो गया अपना पूरु पूरु दिसा में और उपर भी है तो ये हो गया उत्तर समझ में आगा कैसे कैसे हुआ है सेतरफल कितना है यह कुछा जाता है तो आपको simply याद करना है ऐसे याद मत करो 342 329 क्या याद करना है आपको 342 329 वर्ग कीमी यानि कि कितना है अपना वर्ग किलोमेटर कितना है रास्तान का सेतरफल का 342 329 यानि कि जैसे मुबाइल नमबर याद करते ना अपने को इसे याद करना है 342239 इजीली याद हो जाएगा इजीली याद नहीं हो तो अपनी डायरी में लिख लो एक बात दो चार वार आपने इसको देखते रहो जिससे फोन नमबर पन देखते में मुबाइल में लिख लो वाटसप में लिख दो विना बाद वाटसप में किसी फोलिक करने कर दो वह पूचेगा यह क्या है तो आप इसको जवाब दो यह वाई शेतरपल है एसे याद किया परॉब बहुत जल्दी याद हो जाएगा कि यह तो हूँ अपना वर्ग क्योंक्क में धूस्तों वर् कुछ नहीं याद करना दो एक तीन आठ नो नो कोई आपसे पूछे दोगे एक आप बोलोगे तीन आठ बोला क्या बोला नो नो सिंपल है बनके ट्रिक दो एक तीन आठ नो नो वर्गमील है कि 2011 की गंड़ना का नुसार राजस्तान की साक्षता दर चांचट पॉइंट 11 परसेंटी यह बहुत ही इंपोटेंट है इसको लिख लेना आपने डायरी में जेपुर राजदानी गए बोकुली की विसेशता हो से पच्चिम में थार मरुस्तल है आपको दिख रहा होगा पाकिस्तान की तरब थार है और गगर नदी का अंतिम छोर है पच्चिम में है ये विस्व की पुरातम सेरेणियों में अरावली सेरेणी रास्तान की एक मात्र परोल सेरेणी संकला है जो प्रियेटन का केंद्री भी है माउंट आपू विख्यात है क्योंकि वहाँ पे सर्दी परती है बड़ी अच्छी कासी सिरोही जिले के संबंद मे माउंट आपू बैस्कहली हम अगर कई जाते हैं मांट आपू नहीं इसको आबूरोड से माउंट आपू सिरोही जिला रास्तान में पड़ता है जो कापी छोटा जिला है विश्व विख्यात दिलवाडा मंदिर सम्मलित है पूरू रास्तान में दो भाग अब बैरने रन थंबोर रहों सरिस्का है भरतपुर के समीब केला देवी का उध्यान है जो सुदूर साइबेरिया से आने वाले सार्सों और बड़ी संक्यामिस्ताने पर जाती हो के पक्सित पक्सियों के लिए संगसित है तो यह पूरा डेटा आपके आगया है इस एक स्लाइड में आपको इतना सारा डेटा में आपको दे दिया यहां से कम से कम आप 50 क्षिशन पर बनाना चाहें संबोर है अपना सवाई मादूबर में जो है केला देवी राष्टे विद्यान है भरतपुर के समीपी यह भी जो सुदूर साइबेरिया साइबेरिया के पक्सी के लिए कौन सा है केला देगी तो उस प्रकार से यह अपना राष्टान हुआ अब आगे पढ़ते है अब इसी राष्टान में प्राचीन समय में राष्टान में शेत्रिये अब यह थोड़ा डीप आ गया पहले क्या होता था सेत्रिये राजपूत्र वंस के राजाओं का सासन था पहले गया थे राजा थे सब जानते रजवाड़ा था राजपुताना जिसमें जालोर मेवाड मुख्य थे अब जालोर मेवाड मुख्य कैसे थे मैं आपको एक थोड़ा सा डीप ओर दूँ जालोर के अंदर महाराना पर आप जिका महाराना परताप जम मैं आपसे कहूं मैं जी लगाइंग만 बुछता हूं को संमानित व्यक्ति हैं हमारा राश्ट्र्य गोरों हैं इस राज़्य के विविताओं भागों पर अपना कबिजा जमा लिया। तो उन भागों का नामकरण अपने वंस सेत्र की फरमुक बोली अत्वाइस्तान के अनुरूप कर दिया है। वो राज्ये थे उदेपूर, डूंगरपूर, बांसवड़ा, परतापगड, जोदपूर, विकानेर, किसंगड, जालोर, सिरोही, कोटा, बूंदी, जेपूर, अलवर, भरतपूर, करोली, जालावा, टॉंग अब आगे आपन देखते हैं, सिक्षन संस्तान, इन पे भी कहीं सारे कुष्ण बनते हैं दोस्तों, आपको पता है, राजस्तान के ये जो सिक्षन संस्तान में बता रहा हूँ आपको, इन पे कहीं सारे कुष्ण बने हैं, पूचे हुए हैं, ऐसे से पूच ले जाता है कि शिक्षम संझतान था कहां पे, हैं कहां, क्या, क्या चीज है, तो इन में से अपने जो प्रमूः क्षिक्षम संझतान राष्टान के है, वो यह है, समार्पी सिंद संझतान टपूकडा-अल्वर में है, रास्तान विशुद्धियाले, आपको पता हुए कहां पे है, जयपू नहीं है मोधी की था विज्ञान चन्स्तान यह दोस्तों एक बात वड़ेन ऑर बता दू कि यह भोट ही अक्यरान सिक्षन संस्तान हैं कि अब वरस्तली विद्यापीट पुर्ए भारत में फहेमस है, इसके बारे में कुसरन पूरे इंडिया लेवल पूचे जाते हैं, आईयस के एकजाम में पूचे जाते हैं, राजस्तार विद्यापीट जो उध्यपूर में है, बिड़ला प्रदोकिकी विज्ञान संस्तानी पिलानी में है जो भी बहुत फेमस है पिलानी से बोद लोग भी टेक करते हैं इंजिनेरिंग की पढ़ाई करते हैं जेन विवाबारती दोफ्तों ये जेन इंवर्सिटी है जेन विवाबारती जो गल्स के लिए हैं और ये नागोर जिले के लाड़नू सेत्र में है और यहां पर महुलाद सुकाड़य विशुद्ध्याले जो उद्यपुर में है राष्टे विशुद्ध्याले उकल मलागे इस प्रकार से वर्दमान खुला विशुद्ध्याले सारे विशुद्ध्याले जो है वो इस टाप से आपको थोड़ा थोड़ा इनको देखना है कही को कोई क्यूशन बन जाए तो आपका गलत ना हो वैसे तो बहुत तारित आपको याद ही होंगे बॉलाना अबलुक लाम आजा वुशित द्याली जोद्पुर में है इसके बारे में क्यूशन पूचा जाता है यह हुए सक्षर संस्थान बपन बात करते हैं जिलों के तो इस आपसे यहां पर जिले दिये हुए हैं सबसे आगे लिखा हुआ है जिला उसके बाद लिखा हुआ है जिला मुख्याले तो अजमेर अजमेर का जिला मुख्याले अजमेर ही है फिर आता है अलवर जिला बांसवडा जिला बाना जिला टूटल तैतिस जिले हैं इनके जो डे से त्रपल की दर्ष्टी से यह थोड़ा थोड़ा आपको याद होना चीए क्योंकि इस पर कुछ ले जाते हैं वैसे आप इतना डेटा याद कभी नहीं करपा हुए तो कोशेस भी मत करना लेकिन हाइस्ट और लोवेस्ट वाले का याद कर लेना अजनसें के दर्ष्टी से से त्रपल की दर्ष्टी से अब बात करते हैं लिट्रेशी रेट बाई सेक्स एंसर्स तो राजस्तान में लिट्रेशी रेट है सेक्स एंसर्स के इसाप से दोस्तों इसके रिगार्डिंग क्यूशन आने की 100% संभावना इसलिए बन जाती है क्योंकि रानी पदमावती का जो अभी बवाल हुआ था उसके उपर फिल्म के उपर तब बहुत जादा ये बातें उठाए गई थी कि रास्तान का जो लिट्रेशी रेट है वो महिलाओं का बहुत कम है लगबग 22 परतिसत है और मेल्स का है 79.19 परतिसत तो ये कुशन बनने के संभावना है क्योंकि ये अभी ट्रेंड में और जो चीज़े ट्रेंड में होती है उनके कुशन जादा बनते है तो रास्तान का है टोटल ओरो रास्तान का है चाचट पॉंट 11 परतिस फिमेल्स का है 52.12 परतिसत यानि की 52.12 परतिसत डिस्टिक इन टरम्स ओप स्कीलिंग यानि की दोस्तों स्कील के इसाब से कौन से डिस्टिक है जो सबसे ज़्यादा टोप में आता है कौन से डिस्टिक है जहां पर स्कील कत्य यूज होती नहीं इतनी ज़्यादा उसका प् भरतपूर यहां पर सब्सक्राइब ज्यादा स्कील्स का काम होता है और बोटम फाइब जो है वह प्रताबगार टॉंग सवय महदपूर जालो और रासमन तो दोस्तों यह है इनमें भी क्यूशन बनने के आसार है क्योंकि इसकील डवलोमेंट के उजना थी वो लुट करने के बाद अधिकांस एकजाम में इसकील के रिगार्डिंग बहुत सारी क्यूशन पूछे गए हैं आपने पिछले कुछ एकजाम दिये होंगे तो आपको पता होगा जब भी पदमेर के बारे मिं सोखते होंगे कुछ इसी टाइप की चित्र आपके दिमाग में आते होंगे आप इन चित्रों को ध्यान से देखिए कि ध्यान से देखिए धुस्तों कुछ याद आ रहा है आको जोस्तों मारे तरीका थोड़ा अलग है लेकि पैटेंट हैं आपने जो चित्र देखे अभी, अगर वो चित्र आपके दिमाग में आते हैं, तो आपके आदे से जदा कुछसंस वोल बोजाते हैं, दोस्तों चित्रों में मैंने दिखाया आपको अधाई दिन का जोबड़ा, इसके सम्मंध में कहीं सारे एक्जाम्स में कहीं कुछे गएं, इवन इं यहाद करना है याद करके मनन करके एक्जाम में जब कुस्सन आये तो सोचना है कि हाँ यार कुछ न कुछ तो याद आ रहा है इसी इसाब से अगर आप पढ़ाई करेंगे तो बहुत ही ईजी ली आपका हरे एक कुस्सन सही हो जाएगा और आपको रटने की भी जोरत नहीं है खर यह तो हुई चित्रों की बात, अब आता है मैन पॉइंट पे, यहां से अपना टोफिक स्टार्ट होता है, दोस्तों अजमेर जिला, यानि कि अजमेर डिस्टिक जो है राजस्तान में, वो कहां पड़ता है और भारत में कहां पर पड़ता है, तो दोस्तों यह है राजस् भारत के अंदर और राजस्तान के जश्ट मद्य में क्या है अजमेर देख सकते हैं अब यहां पर दिख रहा है आपको भारत और यहां दिख रहा है आपको अजमेर अजमेर कहां दिख रहा है राजस्तान में तो ये भारत का जो राजस्तान है वो यहां बड़ा करके दिखाया गया है ठीक है समझ में अजमेर की स्तिती कहां पर है भारत मेर कहां पर है राजस्तान में तो भारत के अंदर अजमेर देखना है पहले राजस्तान, और राजस्तान के अंदर अजमेर देखना है अब दो राजस्तान के मध्य में आपको जाना पड़ेगा, अब आगे चलते हैं, तो ये राजस्तान का पुरा मेप आ गया है, अब आपको समझ में आ रहे हैं, जियोग्राफी के लिए हम कहां से जा रहे हैं, हम पहले भारत से राजस्तान में राजस्तान से अजमेर आए फिर अजमेर से अजमेर के अंदर जाएंगे फिर अजमेर के तरसीलों के अंदर जाएंगे फिर अजमेर के गाउं के अंदर जाएंगे और इस प्रकार से सारे प्रशना आपके सोल होते जाएंगे बस आपको ध्य यहां से वीडियो को देखने कुछ निकड़ा तो यहां पर अपने पास अजमेर दिख रहा है इस वीप में आपको यह अजमेर अब आपको यह पता करना है यहां से क्यूशन बनते हैं दोस्ता अजमेर जिला जो है ताजस्थान के मद्दे में हैं तो इससे पहला क्यूशन कोई भी नहीं तो अंतराष्टिये, नहीं राष्टिये, नहीं राज्जिये, सीमाएं नहीं लगती है, समझ में आई बात, जितने भी सीमा लगती है, और डिस्टिक्स की लगती है, और सारी डिस्टिक्स के हैं, किसके हैं, राजस्थान के डिस्टिक्स के हैं, अलग स्टेट के नहीं है तो पहला question तो यही clear हो जाता है रही बार पूछ लिया जाता है कि अजमेर से कौन से राजजी की सीमा लगती निमन में से कोई नहीं उसमें answer में option में होता है आपको वही टिक करके आना होता है सोचने की जरूती नहीं इस तरीके से पढ़ेंगे तो बहुत ही easy लिय होती है तो आप यहां पर देखे कितने जिले हैं बूंदी की टच होती है होती है नहीं होती क्योंकि यहां पर आप देखेंगे यह बूंदी है और यह भीलवाडा है यह टोंक है तो बूंदी अजमेर से टच में नहीं है टोंक टच होता है जेपू टच होता है नागो टच होता है पाली टच होता है और अपना राजसमन भी अजमेर से टच होता है क्योंकि यहाँ पर ब्यावर तरसी रहे दो तो यह आपको पता नहीं होगा अपी पूरा डीप ले दिन करेंगे सब समझ में आ जाएगा राजसमन टच होता है भीलवाड़ा तो टोटल कितने होगे भ अब यह दूसरा चितर दिख लगा आपको साइड में यह है मुख्यत अजमेर का चित इसमें यह जो दिख रहे आपको पार्ट यह हैं तअजमेर की तरसीले हैं अजमेर के अंदर एक कि तो आप अगर रठते हैं आपको याद नहीं रहता है लेकिन आप इस तरीके सा अगर इसको लिमाग में इमेज बना लेते हैं फोटू बना लेते चप जाता आपके तो सब कुछ आपको याद रहता है कुछ भी सब्सक्राइभ नहीं बस आपको जैसे secondly देखते हैं न, 16 मूवी देखी, अभी तब भूले हैं क्या, कितने जवाने पहले देखी थी, तो यह मूवी तो चल रही है, इस मूवी का नाम अजमेर, इसका एक्टर है अजमेर, बस द्यान से देखना, कुछ नहीं करना, पड़ोगे तो भूलोगे, समझ में आई बात, कित किसनी तखसील हैं, 9, कितने डिस्टिक्ट जूड़े हुए हैं, 6, कोई कहेगा कैसे जूड़े हैं, साब 6, हम क्यों रटे साब, देखो साब, यह देखो, कितने हैं, भीलवाडा, टोंक, जेपूर, नागोर, पाली, रासमन, समझ में आईगी, कोई ट्रिक लगा नहीं, दिक्कती नहीं है, डायक याद रखो, अजमेर, रजमेर कहा हैं, रास्तान के मद्दे में, मद्दे में तो कोई सीमा लगे किने, सीमा लगे कि दिस्टिकों के लिए डिस्टिक कोन से, भीलवाडा है, टोंक, जेपूर है, नागोर है, पाली, रासमन, देखोर क्या है, छे विद्यों चौन और बोर्ड लेकर और पूराने तरीकों से पढ़ते आए रहे हैं, अब नया तरीका आगे है, नए तरीकों से याद करेंगे, और याद तो करने से नहीं है, तो बिनना पढ़े आपको सब कुछ याद हो जाएगा, पस आँ ध्यान से देखती जाईए, आप पता चल गया है रेसा हल जीजसा कुछ होता है इससजोर बूबर है और अजमेर के यह तरसील कहाँ पे है के顏ट और फिलसन के बीडिय नसेद बाल बीच पड़ता है अ गरिफ कोंण से तरसील पड़ती है Нँगा लेकिन घूल लिए यो झाला कि तो बना नहीं है अब थोड़ा सटेक्स देखों जमेर किसमें पड़ता है राजस्तान और यहां कितने 9 सबडिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक्टिक् विलेज होगे यानि कि 1111 यानि विलेज होगे तो नोत असील ग्यारा टाउन और 1111 यानि कि 1144 टेट्राफोर 1111 होगे आपके 1111 और 8 सीडी ब्लोक्स हैं आपके ब्लोक्स जो होते हैं उसे साब से अब थोड़ा डीपली और दिन करते हैं अजमेर का यह बैसिकली बता रहा हूं पूरा अंदर तक जाना भी अपनको इतना मस होचीए कि अभी थोड़ा चल रहा है सब कुछ इस वीडियो लेक्चर में सब कुछ क्लियर हो जाएगा एक क्यूशन नहीं छूट पाएगा और खा का बंदा अगर ट्रिक याद करेगा तो कितनी कर लेगा वहां तो कोई अप्रम पार है कोई सीमा ही नहीं है कहीं से भी इंटर्वी कुशन पूछ लिया जाता है कहीं से भी थियोरी में कुशन आ जाता है और लिखना पड़ता है तो लिखेगा कैसे ट्रिक से तो कुछ अब पड़ता हैं अजमेर डिश्टिक्स में क्या है तस् emphasis कितनी अजमेर जिले में और इसको लिखा server जाता है, English का translation हुआ है, इसे थाप चेहां पर server लिखा है, server और सावर में confusion नहीं होना है, सावर और server एक ही जीज़े, तो अज में जिलम कितनी तसील होगी, अब नो तसील होगी, अब डिस्टी कितने हैं, जो गिरेव हैं, छे होगे, तोटल गाउं कितने हैं, गाउं बताने मैं आपको, कितने गाउं, याद करो, 1111, देखाने हैं, आर अभी अपने, 111, टाउन कितन सब डिस्टी कितने हैं, सब डिस्टी कितने हैं, सब डिस्टी कितने हैं, सब डिस्टी कितने हैं, सब डिस्टी क्या होथा, तसील होती, कितने जिलों से गिरा हुआ है, आप ये ले हो, छे जिलों से गिरा हुआ है, याद हुआ कि नहीं हुआ, इस प्रकार से सारा कुछ सावर, सर्वर सावर एक ही है, नाम में गन्फूज नहीं होना है, और इन तशिलों में सबसे बड़ी तशिल कौन से दिकरीगा, आपको फोटो में देखें, आप कहेंगे किसन कर सबसे बड़ी तशिल है, दोस्तों, फोटो भी कभी कभी गन्फूज कर देता है, तो यह कन्फ लिया गया है क्योंकि जग नहीं थी ठीक है सबसे बड़ी तक्षिल ब्यावर है और सबसे चोटी तक्षिल पीशागन है अब कहां पर पीशागन अपने इतनी चोटी तक्षिल भी जारी कि पीशागन है यह कापी बड़ी कर दिया है मैंने पीशागन अजमेर के सैड में है कि कि अब अपना आते हैं अज मेर जिले में विदान सभा सेत्र कितने इस पर प्रश्ण बनते हैं दोस्तों एक बाद में फिर से बता दूँ एक डाटा बहुत ही ज्यादा किसी वी तरीके के से कूपी करने गोश्च सुना करें अलाit कि तरीका मेरा कभी कोपी करना हुग डेटा को पर दोपा दो कुछ यूटूब के टीचर्स भी हैं वो भी देखने आता है विदान सभाई है तो ठीक ए टीचर्स लोग आप देखने आते हो देखिए घ्यानप्रा आपने क्या तसीले जब निकाल ली आपने उसके साइट के जिले च्छे हैं वह याद कर ली है आपने अजमेर का रास्तान वह याद कर लिया तो क्या विदानसवा याद नहीं पर वाओगा है इसली कर लोगे अब बहुत बढ़ी या लोजिक बताता हूं अजमेर जिले में साथ विदानसवा इन साथ विदानसवा सेत्रों में पहला है पुसकर अब एक बात ध्यान रखना पुसकर पर ये क्विशन बना हुआ है दो तीन बार आया हुआ है पुसकर जो है अजमेर जिले का है विदानसवा सेत्र संसदिय सेत्र तहसील और नगर निक लेगा निकाल लेना तो अजमेर जिला जो है अजमेर जिले में पुसकर जो है वो विदान सवा सेत्र है अजमेर उत्तर है अजमेर साउत है नसिराबाद है ब्यावर है मासुदा और केकडी है केकडी तसील भी है ब्यावर तसील भी है नसिराबाद तसील भी है मासुदा तसी पुसकर तो दोस्तों यह हो गए इनकी तसीले अब आपको एक बात में और बताता चलूं अजमेर का जो एक पार्ट है ब्यावर का वह ब्यावर का जो पार्ट है मैं आपको थोड़ा रास्तान के डीप में बताता हूं यह अजमेर है यहां पर यह ब्यावर है यह पाली के रास्तान के बीच में जो छोटा सा दिख रहा है निला सब लोग यह ब्यावर है यहां से ब्यावर तसीले यह ब्यावर जो है राज समंद और पाली के बीच में है तो आपको यह कंफ्यूज नहीं होना है कि यह दूसरा जो पार्ट है यहां से जो आ रहा है यह यह दोनों ब्यावर ही है और यह बीच में से तूटा नहीं हो है यह अजमेर में ही जुड़ा हुआ है तो इतना ध्यान रखना है और ब्य तो हम्हारा भारत और भारत के अंदर यह हमारा रास्तान आगया रास्तान के अंदर हमें जाना है दिल्ली से लेकर अहमदाबाद के लिए जैसे हम जाएंगे तो हमारे पास्च यहां पर दिख रहा है ऑमदाबाद कहां पर गुजरात में, तो हम अमदाबाद में देखते हैं गुजरात में यह अवंधाबाद है, नहीं अब डिली जाने लिए बहुत ही इजी लिए आपको समझ में आ रहेगा ये देली है अब उसके लिए हमें पहले आना पड़ेगा जेपुर जेपुर आने के बाद राजस्तान में अजमेर जाना पड़ेगा तो रेलवे लाइन जो ये जा रही है वो दिल्ली से अहमदाबाद के मद्धे में क् अब ऑद कुछ रहा है तो इस परकार से कोई वी प्रश्ण आपके पूचा है कि दिल्ली अहमदाबाद रूट के अंदर कौंसा जिला पड़ता है तो वह जिला है अजमेर और भी जिलह है राजस्तान के जोको जो रूट गोटां होकर के जाता है और अजमेर में डिक इस्तित है पहाडी पे किला है और नीशली रहनों पर यह सहर इस्तित है परवतिय सेत्र में बसा अजमेर अरावली परवतमाला का एक हिस्सा है अरावली परवतमाला कहां तक जारी है बूंदी में भी है यह अठेट अलवर तक जारी है जिसके दक्षिन पच्चिम में लूनी में उनका बहुत बड़ा हाथ था, अब ये प्रस्ण पूचा जाता है कि अजमेर को इत्र के लिए प्रसिद्ध बनाने में सबसे बड़ा हाथ किसका था, तो मुगलों की जो बेगमे थी, जो सदादियां थी, उनका बहुत बड़ा हाथ था, कहा जाता है, नूर जहां ने गुलाब के इत्र को इजाद किया था, नूर जहां जो है, उन्होंने गुलाब के इत्र को इजाद किया था, इस पर प्रस्ण बना हुआ है, कुछ लोगों का मानना यह है, इत्र नूर जहां की माने इजाद किया था, अजमेर में पान की खेती हो जाता है बहुत ही इजी लिए हम समझेंगे कोई दिक्कत नहीं को लोड लने की जोतनी हमारा तरीका सबसे अलग है लेकिन सबसे ज़्यादा एफेक्टिव है अजमेर सहर का नाम अजमेरू नाम पर पड़ा दोस्तों आपको दीख रहा हुए यह अजमेर का ही लुक है चित्र सतापदी में गुजर राजा अजेपाल चोहान ने की थी अजमेर से 10 किलोमेटर की दूरी पर अजेपाल का मंदिर आज भी है अजमेर के संस्तापक की याद दिलाता है जो अजमेर से 10 किलोमेटर की दूरी पर अजेपाल का मंदिर है और आज भी वो ये याद दिलाता है कि उनका अजमेर का स्तापना जोती संस्तापक कोन थे बारवी सतापती में गुजर राजा अजयराज चोहान के समय यह एक मत पूर्ण नगर बन गया उसी ने अजमेर में तारागर नाम का एक मजबूत किला बनाया तो बहुत सारे प्रस्नियासन लिखल के आ रहे हैं सारे के लि अजमेर का इतियास काफी पूराना है अजमेर के इतियास की बात करते हैं अजमेर का प्राचिन नाम अजमेर हुथा यह हमने तीन चार बार इसी यूडियों पढ़ लिया है अब आपको याद हो गया होगा बहरवी सतापदी की लिखी एक पुस्तक प्रत्युराज विजे क अनुसार इस राज्य को साकंबरी चामान वंस के राजा अजे राज जित्युने बरसाया था हमने पहले ही पढ़ लिया है अगली स्लाइड में कि कौन था यह अजे राज जो था चोहान इसका नाम ता बारवी सदी के टाइम पर बनाया गया था और अजे पाल का मंदिर भी वहाँ पर है उन्होंने 1110 से लेकर 1115 तक राज्य किया परसिद इतियासकार दस्तरत सर्मा के अनुसार पटावली लेक की जो 1113 में लिखा गया था उसके अनुसार इस नगर का प्राचिन नाम धारा नगरी था ध्यान रख लेना प्राचिन नाम अजमेरू भी था धारा धारा नगरी किसका अनुसार है प्रतावली लेक के अनुसार यहीं परसंद में गोचक घाते हैं प्रतावली लेक के अनुसार दस्तरत नीमरो ठीन नाम धा हुआ माना जाता है इस बात की पुष्टी विग्रह राज चतुत नाम भोजन साला के निर्मान के लिए जाना जाता है कि आलांतर में मुस्लिम सास्कों ने धाई दिन के जोपड़े में बदल दिया ये धाई दिन का जोपड़ा जो है आपको दिख रहा होगा फोटो में साब साब ये विग्रह राज चतुर नाम भोजन साला के निर्मान के लिए जाना जाता था पहले भोजन साला थी ये इसे कलांतर में मुस्लिम सासकों ने धाई दिन के जोपड़े में तबदील कर दिया गया अधाई दिन के जोपड़े उपर बहुत सारे प्रस्ण बनते हैं अधाई दिन के जोपड़े के बारे में आपको जानगरें प्राफ्ट करते हैं राजपुता ना वो बंबाई गजट के अनुसार अजमेर पर सास सो वर्सों तक चोहान वंस के चेची गुज्रों का र बन वाया था जिसे 1902 में मुहमद गोरी ने नश्ट करके उसके इस्तान पर अढ़ाई दिन का जोपड़ा नामक मजजित बनवाई करसी और खनीज के बारे में बात करते हैं यूडियों पूरा बात करेंगें पूरी डिश्टिक के कितने भी कुशन आए हम यहां से निकाल क आज आप भी इतने जल्दी पढ़ियेगा रोचकता से पढ़ें जल्दी याद होगा यहां पर अब्रग लाल स्पिटिक धातु और इमारती पत्तर की खुदा ही होती है तो अब्रग भी मिलता है स्पिटिक धातु भी मिलता है लाल कलर का और इमारती पत्तर ही मिलता है और यहां पर तिलहन, होजरी, उन, जूते, साबुन, दवा, निर्मान, छोटे-छोटे आने कुद्योग है, अजमेर कपड़ों के रगाएं वह बुनाइक तता अपने हस्ति-चिल्प के लिए परसिद्ध है, अजमेर की ध्रोड के बात करें, दोलत बाग, आना सागर, जील, दरगा सरीफ, बहुत ही इंपोर्टेंट है, सारी चीज़े हैं, याद कर लेना, एक-एक कुछन पूछ लिया जाता है, दोलत बाग कहां पर है, अना सागर पर तो पूछा हुआ है, बहुत बाग कहा जाता है, यही वो इस्तान है, जहां संत, सूपी संत, हजरत खौजा मौनदीन चिस्ति ने आखरी बार विश्राम किया था, जहां लोग दूर-दूर से दर्शन के लिए आते हैं, मकबरा हजरत खौजा हुसेन चिस्ति, उलादे खौजा, सोनी जी की नसिया, नारेली थिर्थ, अडाय दिन का जोपड़ा, फोई सागर अकबर का किला ह कितनी धरोवर हैं, सारी याद कर लेना, दोलत बाग, आना सागर जील, दरगा सरीब, अजमेर के करीब, तीत राज कुसकर है, जहां ब्रमा जी का मंदिर है, बहुत सारे प्रशन बनते हैं, दूर-दूर से दर्शन करने आते हैं मकबरे को, और फोई सागर और अकबर का किल वल है, 5136 वर्ग किलोमीटर, सिरोही जीले की जनसंख्या है, 10,37,185 और सिरोही जीले का जो सभागिये मुख्याले है, वो इस्तित है, जोदपूर में, अगर यहां की भोगवले की स्तति की बात की जाए, तो भोगवले की स्तति है, 24.88 डिग्री नौर्थ से, 72.86 डिग्र इस्त में, सिरोही नगर, दक्षिन पस्चिमी, राजस्तान राजे, पस्चि मोत्तर भारत में, इस्तित है, यहां पहाडियों वो चट्टाने शंखलाओं के तूटकर गिरने से बने भूबाग पर इस्तित है, जो शारवान पहाडियों की पस्चिमी धलानों पर ठिका है, और कहा जाता है कि इसी पर इसका नाम पड़ा है, शिरोही अरावली परवत माला के बीच में, इस्तित है, यहां के इतिहास के अगर बात के जाये तो प्राचिन काल में यह शेत्र आबूर्द प्रदेश के नाम से जाना जाता था, और गुजर मरुशेत्र का भाग था, शि प्रशित इतिहाशकार कर्नल टोट के अनुसार सिरोही नगर का मूल नाम सिवपूरी था, 1405 में राव सुभाजी ने सिवपूरी सहर को बसाया था, पंदरवी सताब्दी में इस्तापित सिरोही भूतपूर सिरोही रियास्षत की रास्थानी था, जिसका 1949 में मुंबई रा प्रशित का हिस्सा बना, कली राजस्तानी परंपरायम संस्क्रोती की चाप छोड़ने वाल एक संभाग है, यहांकि शिख्षा की बात की जाया तो यहांपर डिपलोमा और अन्ने सामनने कोलेज यहां, प्रात्मी करैंप्स बने कीकी सिक्शा है, तो सरकारी स्कूल, इस शेत्र की प्रमुक फसले हैं सिरोही में चूना पत्र ग्रेनाइट और संग वर्मर का कलन किया जाता है सिरोही नगर एक्रशी बाजार और अस्तसिल्प धातु क्रम का केंद्र है जो चाको कटार्वत अलवार के निर्मान के लिए विख्यात है यहां के प्रमुक इस्तलों नद्यम जीले की जो बात की जाये तो यह शेत्र पश्चि में बनास और लूनी वह शूकरी आदी के सहायक नद्यों द्वारा अप वाहित होता है बनास बांडी सिपूर जवायम सूकरी यहां की प्रमुक नद्या हैं माउंट आगो इस्तित नक की जील एक प्रमुक जील है परिवहन और यत्यत की बात की जाये तो दिल्ली अहम्दबाद अजमेट जैपूर जोदपूर से बस सेवा की सुविधा उपलब्ध है सबसे नजदी की हवायदना हैं आका उद्योग और वैपार की बात की जाये तो सिरोही में चूना पत्थर ग्रेनाइट और संग बार्मर का खनल किया जाता है सिरोही नगर एक रशी बाजार और हस्त सिल्पध हातु करम का केंदर है जो चाकू कटार्वत अलवार के निर्मान के लिए विख्यात है सिकर जीले का सिकर जीले से जुड़े कुछ ऐसे महत्व पूंट अथे जो एक्जाम्स में पूछे जा सकते हैं तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स राजस्तान का सिकर जीला सबसे पहला आता है अपना महत्व पूर्ट अथी जो महत्व पूर्ट अथी है उसमें सामिल किया है हमने एक तो वहां का शैच्चिफर, वहां की जनसंख्या और वहां का संभाग्य मुख्याले संभाग्य मुख्याले अक्सर एकजाम में पूछा जाता है सीकर जीले का कुछ एत्रफल है 7732 वार्ग किलोमीटर सीकर जीले की जो जनसंक्या है वो है 26,47,737 और सीकर जीले का संभागिये मुख्याले है जैपूर में तो ये सबसे महतोपूर है क्योंकि कभी-कभी जीलों का नाम दे दिया जाता है और एक तरफ दे दिया जाता है संभागिये मुख्याले इनको सुमेलित कीजिए तो इस तरह के क्योशन एकजाम में पूछ लिए जाते है सेखावाटी राजस्तान का सबसे बड़ा सहर और जीला मुख्याले है इसके बाद है इसके उत्त्र में जुनजुनू उत्तर पस्चिम में चूरू दक्षिन पस्चिम में नागोर और दक्षिन पूर में जैपूर जीले की सीमय लगती है इसके जो उत्तर हैं, उसमें जुनजुनु है, उत्तर पस्चिम में चुरू है, दक्षिन पस्चिम में नगोर और दक्षिनपूर में जैपूर जीला, इसके सीमा इसे लगती है इतिहास की बात की जाये तो सीकर सहर जुजार सिंग नहरा के नाम पर सन 1730 में बसाया गया था सीकर सहर जो है जुजार सिंग नहरा के नाम पर बसाया गया था 1730 में नहरा लोगों के प्रिशिद्ध सर्दार जुजार सिंग नहरा का जन्म समवत 1721 विक्रमी श्रावन महीने में हुआ था उनके पिता नवाप के यहाँ फोच के सर्दार यानी फोचतार थे उनकी हार्दी किच्छा दिकी नवाप साही के खिलाब जाट लोग मिलकर बगावत कर सर्दार जुजार सिंग सार्दू सिंग ने नवाप साही को समाप्त किया लेकिन उन्हें तिलक करने के बाद विश्वाशा घात कर मार डाला तो उनको जो है विश्वाशा घात करके मार दिया गया था कलेम संस्कृति की बात के जाये तो यह सं राजस्तानी परंपराम संस् शिक्षा की बात की जाये तो यहां सेखावटी का एक प्रमुख सिक्षा केंद्र है सेखावटी का ही प्रमुख शिक्षा केंद्र वहाँ परिस्तित प्रात्मिक और माधमिक सिक्षा है तू शरकार स्कूल निजी शेत्र की कहीं स्कूल है तकनीकी सिक्षा के लिए इंजिनेर मुख्य भसले हैं जीले में सिमेंट और कपास ओटाई के कार खाने हैं यहां बैरेलियम अब्रग संग मर्मर और फ्लोराइट का खनन होता है एक तो बैरेलियम मिलता है अब्रग मिलता है संग मर्मर और फ्लोराइट यहां पर मिलते हैं यहां कि प्रमुकिस्तलों के बात की ज का उतार हैं जिन्होंने स्रीक्रेश्ण से वर्दान प्राप्त किया था कि वे कल्योग में उनके नाम से पुझे जाएंगे हर्शनात मंदिर सीखर जी लेके निकर इस्तित एक इत्याशिक मंदिर है चावमान साशकों के कुल देवता सिव हर्शनात का यह मंदिर हर्शकिरी प प्राचीन मंदिरों के खंदर है जीन माता मंदिर सीखर जीले में इस्तित है यह सीखर से 19 किलोमेटर दक्षिन में इस्तित है यहाँ पर जीन माता एक प्राचीन मंदिर इस्तित है जीन माता का यह पवित्र मंदिर सेकडों वर्ष पुराना माना जाता है नदियों जीलों क के बात की जाए तो सीकर में कम बारिष होने के कारण कोई प्रमुक नदी नहीं है कुछ बरसाती छोटी नदियां एम नाले ही यहां पर मिलते हैं परिवहन और यातयत की बात की जाए तो यह जैपूर से 125 किलोमीटर की दूरी पर इस्तित हैं सीकर का निकरतम एरपोर्ट है ज वेपूर अजमेर दिल्ली आदी सरों से बस सेवाए उपलब्ध है उद्ध्योग वेपार के बात की जाए तो क्रिश्यूम खनननिया के प्रमुक वेवशा है सीकर के हस्तसेर्प में वस्त्रोध्योग मिटी मिटी के बर्तन मीनाकारी और लाग का सामान शामिल है तो यहां कुल शेच पल है 10,527 वर्ग किलोमेटर सवाई माधपूर जीले की जनसेंख्या है 13,38,114 और सवाई माधपूर जीले का जो संभागे मुख्याले है वो है भरतपूर में इसके बाद आती है आगे भोगोली किस्तिति भोगोली किस्तिति की बात की जाए तो 25 तिग्री 59 मिन नोट से 76 डिग्री 22 मिनट इस्ट में है सवाई माधपूर जीले में निम्न तरसिले है अब वहाँ पर तरसिले कुनकुन सी तो वो है गंगापूर सिटी सवाई माधपूर बोली बामनवास और खंडार सवाई माधपूर राजस्तान के प्रमुख सहरों में से एक है यह सहर के अबल राष्ट उध्यन के लिए ही नहीं बल्कि अपने मंदिरों के लिए भी फैमस है इतिहास की बात की जाए तो इस सहर के स्थापना सवाई माधपूर सवाई माधपूर सवाई माधपूर से प्रथम ने 19 जनवरी 1763 में की थी जो जैपूर के महाराजा थे 28 सतबदी में महाराजा सवाई माधपूर से द्वारा सहर के स्थापना करने के लिए उन्हीं के नाम पर इस यगा का नाम सवाई माधपूर रख दिया गया कल एम संस्कृति की बात के जए तो सवाई मादोपूर में हर मंदिर के साथ कोई नो कोई कहानी जुड़ी हुई है कुप सुरत वास्तो सिर्फ से सजे ये मंदिर बड़ी संख्या में शद्धा लोगों को अपनी ओर कीशते हैं यह राजधानी यह रदस्तानी परंपरा एम संस्कृति की छाप छोणने वाला एक संभाग है शिक्षा की बात की जायते हैं आपर डिप्लोमा और अन्ने सामाने कोलेज है प्रात्ने के मादमेक शिक्षा है तो सरकारी स्कूल एमनीजी शेतर की कई अच्छी स्कूल्स भी है खनीजम क्रशी की बात की जायते हैं सवाई मादपूर क्रशी शम्रत शेतर है प्रमुक किस्तल में आता है रेंट अमो राष्ट्र उध्यान सवाय मादुपूर का प्रमुक परेटर किस्तल है यह उध्यान देश के भैतरीन बाग आरक्षिक सेत्रों में से एक है 1981 में इसे राष्ट्र उध्यान का दर्जा मिला 392 वर्वी किलोमेटर में फैला यह उध्यान अरावली और विंधी की पहाड़ियों में फैला है त्रिनेट्र गनेश मंदिर एक प्रमुक मंदिर है यहां गनेश चतुर्थी मेला सवय मादुपूर का सबसे बड़ा मेला है खंडार किला मध्यकाल में बना तारागट का खंडार किला सवय मादुपूर से 40 किलोमेटर दूर है नद्यम जीलों की बात कई जाए तो सवय मादुपूर में प्रमुक नद्यम में मोरेल, चंबग और बना से सुर्वाल जील एक प्रमुक जील है जहां बहुत से पक्षी भी देखे जा सकते हैं पारिवहन और यादया दिल्ली जैपूर से बस सेवा के सुविदा उपलब्ध है सवय मादुपूर में रेलवे स्टेशन है जो जैपूर के अन्य प्रमुक सहरों से जुड़ा हुआ है राष्टर राजमाक 11 और 12 के राष्टर सवय मादुपूर पहुचा जा सकता है सबसे नज़्दे के अवय अद्दा जैपूर है उद्ध्योगोर व्यपाल क्रशियों खैननकारिया का मुख्य व्यवसाय है तो राजसमन जीले का सबसे पहले आता है अपने राजसमन जीले का महत्वपूर तथे तो महत्वपूर तथे की बात के जैए तो यहां का जो कुल शेत्रफल है वो है 4,768 वर्ग किलोमेटर यहां की जो कुल जन संख्या है वो है 11,58,283 और राजसमन जीले का जो संभागी मुख्याले है वो इस्तित है उद्धैपूर में यहां की भोगले की स्तिति के अगर बात के जाए तो 25.07 डिग्री नोट से 73.88 डिग्री इस्ट में है और राजसमन जो है अरावली परवत माला के बीच में स्तित है तो यह भी बात आपको ध्यान रखनी है यहां की तिहास की बात की जाए तो राजसमन जीले का निर्माण 10 अप्रेल 1901 में को उदेपूर जीले से हुआ था सहर राजसमन का नाम राजसमन जील के नाम पर जिसका निर्माण मेवाड के राना राज सिंग द्वारा 17 इस्वी में करवाया गया था कलयम संस्कृति की बात की जाए तो यहां मेवड अंचल के अलग ही आबा है यह राजस्तानी परंपरायम संस्कृति की चाप छोड़ने वाला एक संभाग है सेक्षा की बात की जाए तो यहाँ पर डिपलोमा और अन्य सामाने कोलेज है ताथ में क्यों माद्य में इक सेक्षा है तो शरकारी स्कूल नमनीजी शेत्र की कहीं अच्छी स्कूल्स पी है यहाँ के खनी जम संसादनों की बात की जाए तो राजसमन्द क्रशी के साथ खनी संसादनों में सम्रद्ध शेत्र है राजसमन्द में मारबल, ग्रेन आइटम, चूना, पत्थर का खनन प्रमुक है धरिबा और जावर खाने, जस्ता, चांदी, मेंगनीज, आदी के लिए लोह आयस्क का प्रमुक श्रोत है प्रमुक किस्तल यहां की बात की जाए तो नाथ जोरा का जो श्री नाची मंदिर है एक प्रमुक धार में किस्तल है एक लिंग चे एक प्रमुक सिव मंदिर है हल्दी गाटे एक प्रमुक एतिहाशित जगर है जहां मेवाड के राणा प्रताप सिन और नुगल समराथ अकबर के मान सिंग के भी युद्धु हुआ था राजसमन जील काक रोली तता राजसमन सरों के भी चिस्ते थे इस जील के स्तापना सत्रवी सताबदी में मेवाड के महाराना राज सिंग न की थी इस जील का निर्मार गौमती, केलवा तथा ताली नदियों पर डेम बना कर किया गया जे समन जील भारत का सबसे बड़ा क्रत्रिम जील है यह जील 88 सी वर्ग किलोमीटर शेत्र में फैला हुआ है महराना जे सिंग ने इस जील का निर्मार शत्रवी सताब्दे में गौमती नदि पर डेम बना कर किया था नदियम जीलों की बात के जाये तो बनाश गौमती आरी चंद्रभोगा राजसमन की प्रमुक नदिया है राजसमन जील, कांकरूली तथा राजसमन सहरों में इस जील की स्ताफना Ст्रवी सताब्दे में मेवाड और महराना जे सिंग ने की थी राद समन जील का निर्मान गोम्ती केलवा तथा ताली नदियों पर डेम बना कर किया गया और जो जे समन जील है वो भारत के सबसे बड़ी क्रत्रिम और यह जील 88 बरगी किलोमेटर शेतर में फैली हुई है महारणा जैसिंग ने इस चील का निर्मान 27 अताबदी में गोम्ती नदि पर करवाया था दोस्तों यह जो है नदियों जीले यह टोपिक बहुत ही महतोपूर है तो आप इनको ध्यान रखना परिवन और यतयात की बात की जाए तो दिल्ली अहमदाबाद अजमेर जयपुर जोत्पुर से बस सिवा की सुवेदा उपलब्धे और सबसे नस्तिक्या वयाड़ाय आप पर है उद्योगों व्यापार की बात की जाए तो कृश्यम खनन का र थे महत्रपुन तच्छों में आता है अपना शैत्रिपल प्रताफगर जीले का जो शैत्रिपल है वह है 4117 वर्ग किलोमीटर प्रताफगर जीले की जनसंक्या है 2011 की जनगर्ना के अनुसार वह है आठ लाख अड़सट हजार दोसो एकत्यस और प्रताफगर जीले को जो संभागे मुख्याले है वह इस्तित है उद्यपूर में भोगली किस्तिति की बात की जाए तो 24 डिग्री 1 मिलेट नोट से 74 डिग्री 46 डिग्री इस्त में इसकी भोगली किस्ति है इसके बाद आता है शैत्र माही नदी के तत्पर बसा होने से इसे कांठल प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है यह जो है माही नदी के तत्पर बसा हुआ है इसलिए से कांठल प्रदेश कहा जाता है तो यह बात आपको ध्यान रखनी है इतिहास की बात करते प्रतापगर 26 जनवरी दोचर आटको राजस्तान का 33 जीला बना था प्रतापगर मेवार के गुहिल बंस की सुशोदिया साख महाराना कुंभा चित्तोडगर और महाराना प्रताप इसी वन्स के प्रतापिश्टाशक थे कला हैं संस्कृति के बात के जाए तो यहां मेवार अंचल के अलग ही आबा है यह राजस्तानी परंपरा हैं संस्कृति की चाप छोनने वाला एक संभाग है इसके अलावा प्रताप गड़ में सभी प्रताप गड़ में सभी प्रकार के लिए जाना चाहता है और यहां वन संपदा क्रशी के प्रमुक व्योशा है प्रमुक इस्त् васके बात की जाय तो सीतामात वन्य जीव अभारने प्रताप गड़ जिले के दक्षन पूरी बाग्मिस्तते अंन प्रताप गड़ के लिए प्र नधिमजीलों की बात की जाय तो प्रतापग के मुकह नधियों में जा gaang माही और सिवाना क्रामुख न्याट सबसे नस्दी के हवाय अड़ा यहां पर उद्धेपुर है उद्धेवगुर व्यापर की बात की जाए तो क्रशियूम खलंत आ रहे हैं यहां का मुख्य वेवसाय है पाली जीले का तो स्टाट करते हैं सबसे पहला है महत्वपून तथे पाली जीले का जो कुल शेद्रफल है वो है 12,387 वर्ग किलोमीटर पाली जीले की जनसिंख्या है 2011 के जनकरना के नुसा 20,38,533 और पाली जीले का जो संभागी मुख्याले है वो इस्तिते जोद्पूर में यहां की भोगली के स्तिति के अगर बात की जाए तो यह है 25 डिग्री 4,6 मिनेट नौर्थ से 73 डिग्री 90 मिनेट इस्ट में है यह पाली राजस्तान के मुख्य सरों में से एक है यह राष्ट्रे राजमार्क संग्या 14 पर इस्तित है जो राष्ट्रे राजमार्क है 14 उस पर इस्तित है पाली बांदी नदी के दाहिने किनारे पर इस्तित नगर है यहां के इतिहास की बात के जाये तो राजस्तान का ये सहर पालिवाल ब्रामनों का निवास इस्तान था जब मुगलों ने यहां कतलया मचाया तो उन्हें यह सहर छोड़ कर जाना पड़ा विर्योद्धा महाराना प्रताप का जन भी यहीं पर अनेक अपने ननिहाल में हुआ था इतियास में पाली नगर तीन बार उज़ाड़ा गया लेकिन फिर भी यह पुना इस्तापित हुआ कुशान युके दोरान राजा का निश्क ने 120 इस्वे में रोहट और जैतरन शैतर के कुछ इस्तों पर विज़े प्राप्ट किती तो दोस्तों एक बार पाली को उज़ाड़ दिया गया है लेकिन बार बार यह बस जाता है तो यह भी पूचा जा सकता है कि अब तक इतियास म पाली सर को कितनी बार उज़ाड़ा गया तो तीन बार यह उज़ड चुका है लेकिन बस जाता है बार बार इसके बाद है कलायम संस्कृति यहां मारवार अंचल की एक अलग ही आभा है यह राज्यस्तानी परंपरायम संस्कृति की छाप छोड़ने वाला एक संभाग है प शक्षा की बात की जादां अंपर इंजिनारिंग और अंज अंसने कोलेजिय। में का मादमिक शिक्षा है तो सरकार उंची शेत्र की कई स्कूल्स में आपर हैं जोंक्रि के बात की जाये तो पाली में सबी प्रकार की क्रश्य होती है जीले के पस्चिमी भाग में लूनी नदी के जलोर मेधन भी सामिल है प्रमुक इस्तल की बात किये जाये तो वर्तमान में धोला चोत्रा नामकिस्तान पर पालिवाल समाज के विक्तियों ने जनने हुआ उनकी पतनियों के स्वेट चोडों का ढेल लग गया था जिसे दोला चबुत्रा नामकिस्तान से जाना जाता है रणगपुर जेन मंदिर एक प्रमुक मंदिर है जिसमें 400 से अधिक संगमर्मर के कमबे है जवाई बांध पस्चिमी राजस्तान का सबसे बड़ा बांध का एक और पाली जेले के सुमेरपूर तहशिल में इस्ते थे जवाई बांध एक अच्छा बरेटन इस्तल है परशुरा महादियो मंदिर देशुरी धस्चिल में है और अरावली की पहाड़ियों में एक के सेस पर इस्ते थे नदियों जीलों के बात के जाए तो लूनी जवाई लीलिरी मीठडी सूकरी वा बांधी नदी यहां की प्रमुक नदी है पाली में लगबग 50 बांध है जिन में से जवाई बांध प्रमुक है तो यह ध्यान रखना है यहांपर लगबग 50 बांध है और उसका सबसे प्रमुक बांध जो है वह है जवाई बांध परिवान रतायत के बाद के जाए तो पाली का मुख्य स्टेशन पाली मारवाड है दिल्ली अहम्दबाद अजमेर जैपु जोदपूर से बस से बागे सुवदा उपलब्ध है नस्दी की हवाई अड़ा जोदपूर है उद्ध्यों भापार के बाद के जाए तो मुख्य उद्धगों में सूती कपड़ी की रंगाई छपाई तामबे का काम आधी प्रमुखे जीले के मुख्य उद्धगों में महलदी निर्मार इकाईयों कपड़ा रंगाई छाते का पास की ओटाई क्रशी उपकरन्ट सिर्मेंट आधी प्रमुखे नागोर जीले का तो स्टार्ट करते हैं इसके महतुपूर्ट अथ्थे नागोर जीले का कोई शेत्रफल है 17,718 परगी किलोमीटर नागोर जीले की जो जनसंख्या है 2011 के जनगर्ना के अनुसार वह 33,9,234 नागोर जीले का संभागे मुख्याले आजमेर में इस्ते थे नागोर राजस्तान के प्रमुख उद्धोगी केम सेक्षनिक सहर माना जात बहुएर बहुगली की राजस्तान के मध्य भाग में आता है नागोर मारवार सेत्र में इस्तित्य рокोर्खे उसका बहाग हे नागोर इतिहास की बात की जाये तो सन 1534 इस्वी में गुज्जात के शाशक बहादूर साधित्ये ने नागोर पर थोड़े समय के लिए अधिकार कर लिया था नागोर बलबन की जागीर थी जिससे सेशा सूरी ने 1542 में छीन लिया था संराट अखबर के समय में नागोर मुगल सामराज्ये कांग था 1570 इस्वी में अखबर ने नागोर में राथ दर्बार लगाया था जिसमें अने राज्बोत राजाओं नें अकबर से मिलकर उसके अधिन्ता हुए कर लिया महान मुगल समराथ अक्बर ने यहां मस्जित का निर्माण करवाया था इस मस्जिद में ओन्य सिस्utty के शिश्चे के मजार है जो मोईनदून चिस्ती के शिश्चे उनकी आम पर मजार है तो यह बात आपको ध्याहन रखनी है। इसके बा Eliseित हैं यह खलायं नीद। सब्सक्रति की चाप छोड़ने वाला एक संभाग है नागोर में सभी पर्व हर से मुल्लास से मनाया जाते हैं शिक्षा की बात की जाए तो यहां पर इंजिनेरिंग और अन्य सामन्ने कोलेज है प्रात्मी के मादमित शिक्षा है तो सरकारी स्कूर निजी शेत्र की कई अच् है नागोर यहां पर जो डेगना शेत्र हैं वहां पर टंगल्षण का अत्पाद्न होता है नागोर विश्य चूप पर प्रतेक वर्स लगने वाले पसु मेले के लिए इस मेले में हर साल काफी संख्या में परेटक आते हैं सभी प्रकार के क्रिशियां पर की जाती है प्रमक पसु मेला जन्वरी फर्वरी महां में लगता है इस मेले का आयोजुन काफी बड़े इस्तर पर किया जाता है इसके अलावा मेले में रसा कसी उटो की दोर और सांड की लड़ाय का अन्वी उठाया जा सकता है पुर्की नागोर जीले का एक छोटा सा गाउं ही यह राइस्तान मीरा बाई के जर्मिस्तान से के रूप में भी जाना जाता है वह है खुडकी इसके बाद आता है हमिदियुनी हमी दियुदीन नागोरी मकबरा प्रकाफी प्रशिद मगबरा है इस जगह पर काजी हमेद इस दिन नागोरी का समा रख है यह एक सूफी संते जेन मंदिर मेर्ता रोड की बनावर काफी भब्व है इस मंदिर में की गई चित्रकारी भगवन महावीर और पार्षनात के जनम से जुड़ी हुई है नदियम जीलों के बात की लाइजन लूनी नदी आंके प्रसीद नदी है परिवन और यातायत की बात की जाए तो नागोर का सबसे बड़ा रेल्वे स्टेशन मेड़ताउं का है सबसे नस्दी की रेल्वे स्टेशन नागोर नागोर में हैं भारत की सरफबतां रेल बस सेवा मेरता रोड से सुरू की गई थी नागोर के लिए सीधी बस सेवा है दिल्ली अहमदबाद अजमेर आग्राद जैपूर जैसल मेर और उदेपूर से बस सेवा की सुविधा उपलब्द हैं सबसे नस्दे की हवाई अड़ा ज इसके महत्वपून तत्य हैं कोटा जीले का कुल शेत्रिफर 12,436 वर्वी किलोमेटर है कोटा जीले की जो जनसंख्या है वो है 19,50,491 कोटा जीले का संभागिय मुख्याले कोटा है और कोटा राजस्तान के प्रमुक अध्योगी क्यम सेक्षनिक सहर है कोटा को एजूकेश के जाये तो 25.18 डिग्री नौट से 75.83 डिग्री इस तक है इसकी कोटा चंबल नाधी के पूर्वी तरपर इस्ते थे यह राजस्तान के दक्षनी भाग में आता है कोटा हाडोती शेत्र का एक भाग है इतिहास के बात की जाये तो प्रारम में कोटा बूंदी राज्य का एक सामराज्य के रूप में स्तापित हुआ 1631 में साजा द्वारा राव रतन सिंग के बैटे को कोटा का साशक भोशिक कर दिया गया तब से कोटा सब्तंत रूप से कारे करने लगा 1818 इस्वी में कोटा बेटी सामराज्य के अधिन हो गया कि कलाम संस्कृति की बात की जाये तो कोटा रोरिय साड्यों के लिए विशेश रूप से यह फैमस है यह सहर नविंता और प्राचिंता का अनुठा मिश्टन है यहां हाडोती अंचल की एक अलग ही आभा है शिक्षा की बात की रहा है तो कोटा में मुख्य रूप से तीन विश्विध्याले है राजस्तान टेक स्कूल मिलिटर स्कूल एमनीजी शेत्र की कहीं अच्छी स्कूल्स भी है करश्वियुम खनीच की बात की जाए तो सभी प्रकार की क्रिश्वि होती है यहां पर कॉटन टेक्स्टाइल केमिकल पाउट प्लांट आधी कहीं जो धन्दे भी उपलब्ध है प्रमो किस्तल की ब बुल्स बालकानी गुंबत परकोटे बहत आकर्शक है राव मादो सिंग संग्राले पुराने महल में इस्तित थे और इसे राजस्तान के सबसे भैतरीन संग्राले में माना जाता है जग मंदिर महल कोटा के एकराणी द्वारा 1740 इसमी में बनवाया गया था खुबशूरत क कि शोर सागर जील के मध्य बना यह महल राजाओं के आमोर प्रमोत का साधनता चंबल गार्ण यह एक खुबशूरत पिक्न के स्पोर्ट है और यहां मगर मच्छों का तालाब देखा जा सकता है दरा राष्ट्य उध्यान या राष्ट्य चंबल बनने जी वभरने भारत के राष्टान राज्य में कोटा से 50 किलोमीटर दूर है जो घड़्यालों पतले मुह वाले मगर मच्छ के लिए बहुत लोग प्रिये हैं श्री केशव राय जीह हडोती और हडा के साश को किष्ट देव हैं केशव राय पाटन भगवान श्री केशव का निवास स्तलहे श्री राकुमार घी देह ने 1346 एश्व में बनवाई थी जील में नोकायन का आनन भी लिया जा सकता है परिवन और अताहत की बात के जाए तो कोटा जंसंग दिल्ली चैपूर मुंबई के साथ देश के प्रमुक सहरों से जुड़ा हुआ है जैपूर में राष्ट्य राजमाग 12 से टोंक देवली और भूंदी होते हुए कोटा पहुंचा जा सकता है मुंबई से भारती राष्ट्य राजमाग 8 और 76 चित्तोरगट भातेश्वर भधोरा बिचोर बिजोलिया होते हुए कोटा पहुंचा जा सकता है नजदिकी एरपोर्ट जैपूर का सांगा नेर विमान शेत्र है जो कोटा से 240 किलोमेटर दूर है वैसे कोटा भी में भी हवाय अड़ा है किन्तु वहां हाल में कोई उड़ाने उपलब्द नहीं है इसके बाद है उद्द्योग व्यापार कोटा प्रमुक व्यापर केंदरी साथ है एक उद्द्योग लगड़ भी है यहां कोटन साड़ी के लिए विश्चेश रूप से फैमस है कोटा में यहां परिस्तित कोचिंग जनस्तानों के करम सेक्ष्णिक नगरी का नाम मिला है इंजिनेरिंग और मेडिकल की परिक्षाव में यहां के छात्रों को जितनी सफलता मिलते रही है उतनी की कल्पना भी दूसरे सहर नहीं कर सकते कोटा के विश्चेश शूती साडिया प्रशिद है करोली जीले का तो जानते हैं करोली जीले के बारे में सबसे पहले आता है अपना महतुपुर्ठ तथ्यर जो करोली जीला है महा का कुल शेत्रपल है पांच हजार पांच सो तीस वर्ग किलोमेटर करोली जीले की जनसंख्या है 2011 के जनसंख्या है दो हजार ग्यारा के जनसंख्या है 14,58,469 करोली जीले का जो संभागिया मुख्याले है वो है भरतपुर में और इसके बाद आता है करोली जीला 19 जुलाई 1997 को सभाई मादुपुर जीले से अलग होकर अस्तित्वों में आया था तो जो करोली जीला है उसका अस्तित्वों में आने का जो डेट है वो है 19 जुलाई 1997 में बना था ये सभाई मादुपुर से अलग होकर भोगली किस्तती हैं यहां के 26.5 डिग्री नौट, 77.02 डिग्री एस्ट करोली कस्पा चारो तरप से लाल पतर से निर्मित हैं जिसके परीधी 3.7 कीमी है जिसमें दर्वाजे 6 और खिड़किया हैं 12 इसके अपने एतिहासे कीलो और मंदिरों के लिए मज़ूर करोली दर्सनी इस्तल हैं इसको भद्रावती नदी के किनारे होनी की कारण भद्रावती नगडी भी कहा जाता है एतिहास की बात की जाए तो इसके स्तापना 955 इस्वी में राजा विजे पालने की थी जिनके बार में कहा जाता है कि वे भगवान कृष्ण की अंसर जी इनका मूलता नाम कल्यान पूरी था जो कल्यान जी के मंदिर के कारण प्रशिद्र था 18-18 में करोली राजपूताना एजेंसी का हिस्सा बना 1947 में भारत के अज़दी के बाद यहां के साशक महराजगरिस पाल देव ने भारत का हिस्सा बनने का निश्ची किया 7 अप्रेल 1949 में करोली भारत में सामिल हुआ और राजस्तान रज्जे का हिस्सा बना कला हम संस्कृति के बात के जाते हैं ब्रज राजस्तानी परंपरा हम संस्कृति की चाप छोड़ने वाले एक संभाग है करोली में जैन मंदिर जामा मजजित ईद गाह अंजनी माता मंदिर गोविंग देवजी मंदिर आधी दार्मिक आस्ता के इस्तान है शिक्षा के बात की जाये तो प्रात्मिक आधमिक सिक्षा है तो शरकारी स्कूल, मिलिटरी स्कूल, एमनीजी शैतर के कहीं अच्छी स्कूल है करोली में तक्नीकी सिक्षा के लिए डिपलोमा, कोलेज भी है करोली पसु मेले में भाग लेने के लिए हजारों की संख्या में मुर्वेशी यहां लाए जाते हैं प्रमकिस्तल की बात के जाये तो स्री केला देवी जी मंदिर करोली से 23 किलोमेटर दूर इस्ति थे यहां माना चाता है कि इस मंदिर के स्तापना 1120 में हुई थी प्रतिवर्स करीब 60 लाग शद्धालों यहां दर्शनों के लिए आते हैं केला देवी अभ्यरन्ने करोली से 23 किलोमेटर दक्षिन पस्चे में इस तिथे इस अभ्यरन्ने में नील गाय तेंद्वे और सियार के अलवा किंग फिसर में मिलते हैं सिटी पैलेस यहां मान करोली का मुख्य आकरसन है इसका निर्मान आरजुन पाल ने चोधवी सतापदी में कर राया था लेकिन इसका वट्मान शोरुप का श्रे जाता राजा राम गोपल सिंग को जाता है जिन्होंने 28 सतापदी में इसका पुनहा निर्मान कर वाय था मदन मोहन मंदिर सिटी पैलेस से जुड़ा हुआ है यहां मंदिर भगवान विष्टू को समर पे थे तीमनगर्ड की ला करोली में 40 किलोमेटर दूर है इस केले का निर्मान बारवी सतापदी के मद्दे में हुआ था अपने समय में तीमनगर्ड इस्तानी सता का केंद्र था स्रीबहावीर जी मंदिर करोली से 36 किलोमेटर दूर महावीर जी कस्बे से में श्ते थे यहां मंदिर जेंधर्म की आस्ता का जेंद्र है नदियम जीलों के बाद की जाए तो काली सील यहां के एक प्रमोग नदी है परिवहन और यातायत नस्दी की रेल स्टेशन गंगपूर दिली और मुंबई से जुड़ा हुआ है करोली आगरा और जेपूर को जोड़ने वाले राष्ट्र राजमा 11 है जो जेपूर आगरा और करोली को जोड़ने वाले जो राष्ट्र राजमा 11 है इनके बीच में यह इस्तित्य करोली नस्दी के हावा यद्डा जेपूर यहां से 1600 किलोमेटर दूर है उद्ध्योगिम वेपर की बात के जाये तो करोली के अरत्वेवस्ता मुखे रूप से क्रशी आधार थे करोली में चमड़ी के जूरतिया चांदी के गहने और स्टिल का सामन बहुत मशूर है मिट्टी से बनी भगवान की मूर्तिय और दूद की मिठायां भी प्रशिद है लकडी की खिलोने सेलानियों को लुभाते हैं जोदपूर जिले का तो जानते हैं जोदपूर जिले से जुड़ी कुछ महतोपून बाते सबसे पहला है अपना महतोपून तथ्थे जोदपूर जिले का कुछ शेत्रफल है वह 22,850 वर्ग किलोमीटर जोदपूर जिले की जन्जंख्या है 36,25,681 और जोदपूर जिले का संभागी मुख्याले जोदपूर में है और जोदपूर में राज्य का उच्छी नयायले इस्तित है तो आपको ध्यान रखना है भोगोली किस्तती, वहां की भोगोली खिस्तती जो है, वो है, 26.28, 28 डिग्री नोट से, 73.02 डिग्री, एस्ट में है, जोदपुर प्रशाशनिक मुख्याले, रजस्तान रजी के पास्चे में इस्ते थे, जोदपुर थार महस्तर के दाहीने शोर पास्टी थे, जोदपुर को शूर्य की नगरी के नाम से जाना जाता है तो यह आपको ध्यान रखना है जोदपूर जो है उसे सूर्य की नगरी के नाम से जाना जाता है ऐसे ही प्रशन एक्जाम में जरू पूचे जाते हैं इतिहास के अगर बात की जाए चो जोदपूर को तर में मारवार की प्राचीन राजधानी मंदोर हैं जोदपूर मारवाडों का मुख्य वित्तिय राजधानी था जहां राठोड वंस ने शाशन किया था जोदपूर के स्थापना एक राजपूत राउ जोधाने 1459 में की थी और यहां भूदपूर जोदपूर रियाशत की राजधानी था मंदोर से अटाकर नई राजधानी वहां बस आई गई थी नई राजधानी को सुरक्षित रखने के लिए चिरिया तुक पहारी पर एक दुर्ग भी बनाया गया था जो आज भी जोदपूर के किले के नाम से प्रशिद है जोदपूर पर 1565 इसवी में मुगलों का अधिकार हो गया जोदपूर राजधे के राउचंजु सेन ने 1573 में अकबर से भैटकी लेकी निरास लोटा और जीवन परियंत विरोथ करता रहा 1961 में मुगल बात्सा अकबर के आकरमन के बाद इसने मुगलों का प्रवतु शिकार कर लिया 1679 में भुगल बात्सा और अंगजेब ने मारवार पर हमला करके इसे लोटा और निहा के निवाशों को इसलाम धर्म स्विकार करने को मजबूर किया 1818 में जोदपूर बिटिस सत्ता के अंतरगत आया और 1949 में यह राजस्तान राजे में सामिल हो गया कलायम संस्कृत की बात की जाये तो जोदपूर के वेभो साली महल किले और मंदिर एक तरब जहां एतिहासिक गौरों को जीवन करते हैं वहीं दूसरी और उतक्रष्ट अस्त कलाये लोग रत्ति संगीत और प्रत्पूल लोग सहर में रंगीन समा बान देते हैं जोदपूर सहर के लोग बहुत मिलनसार होते हैं यह सादे उत दूसरों की मदद के लिए ततपर रहते हैं कलात्मक रूप से बनी हुई रंग बिरंगी पोसा के पहने हुए लोगों को देखकर प्रतित होता हैं कि जोदपूर की जीवन से लिए और सादारन रूप से सममोहित करने वाली है अगर यहां के सिक्सा की बात की जाए तो सिक्षा में जो हैं प्रात्मी क्यों माद्यमिक सिक्षा है तो सरकारी स्कूल अम नीजी शेत्र के कहीं स्कूल है जोदपूर विश्व विद्ध्याले, MBM Engineering College, Dr. S. N. Medical College, Government Polytechnic College अम जैनाराण व्यास विश्व विद्ध्याले, प्रमुक सिक्षन संस्तान है इसके बार आता है खानी जियम क्रशी, जोदपूर सहर, क्रशी उपज, उन, मवेशी, नमक और चमडे का विपनन केंद्र है यह चमडे का इन सब का विपनन केंद्र है तो आपको ध्यान रखना है इसे भी पूछ जा सकता है कि इन में से किस चीज का विपनन जोदपूर से नहीं होता है तो इध्यान रखना है खानपान में यहाँ खास तोर पर दूद्ध, निर्मित, खादे प्यधारतों का प्रियोग होता है यह उंपसो पालन एक प्रमुक फ्योसाय के रूप में आपर है प्रमुक इस्तल की बात के जाए तो महरांगड किला भात के राजस्तान प्रांत में जोदपूर सवर में इस्ते थे पंद्रवी सताबदी का यह विशालकाय किला पत्रेली चट्टान पर मैदान से 125 मेटर की उचाय पर तो यह ध्यान रखना है एक तो जो महरांगड किला है जो जोदपूर का किला है उसकी जो उचाय है वो है 125 मीटर्स प्रत्वी से 125 मीटर्स उचा है वो और आठ द्वारों वो अंगिनत बुर्जो से युक्त 10 किलोमेटर लंबी उची दिवार से गिरा हुआ है राउजोदा ने 12 माई 1459 को इस पहाड़ी पर कीले की निव डाली महराज जस्वन सेंगने से पूरा किया इसके बाद आता है उम्मेत महल का निर्मान सन 1943 में किया गया था मारबल और बालू को पत्थर से इसे इस महल का द्रश्य परेट अगों को खास तोर पर लिभाता है यही एक ऐसे बीश्वी सदी का महल है जो बाद राहत परिवर्जना के अंतरकत निर्मित हुआ जिसके कारण बाद से पीड़े जनता को रोजगार प्राप्त हुआ यह महल सोलो वर्स से बनकर त्यारवा सोलो वर्स लगे है इसको बनने में तो एक तो यह आपको ध्यान रखना है कि उम्मेद महल को बनने में कितना डायम लगा तो सोलर वार्स लगे हैं और एक प्रेश्ण ऐसे भी बन सकता है कि 20 शदी का ऐसा कौन सा महल है जो बार रहत परियोजना के अंतरगत बनाया गया था तो वो महल है उम्मेद महल 1943 में निर्मान किया गया था इसका जस्वंत थड़ा ये भी क्योशन आता है पूरी तरह से मारबल से निर्मी थे इसका निर्मान 1899 में राजचेश्वन सिंग और उनके सैनिकों की याद में किया गया था राज़की संग्राले में चित्रों मूर्तियों पर प्राचीन हतियारों का उतकर समवेश है मंडोर गाडन सहर में 8 किलोमेटर के दूरी पर है मारबाड की प्राचीन राजधानी में जोदपूर के सासकों के समारक है हौल ओफ हीरो में चट्टान से दिवार में 83 कोई 15 आकरतियां हैं जो हिंदू देवी देविताओं का प्रति में दित्व करती हैं महा मंदिर का निर्मार इस्वी सन 1812 में हुआ था है यह अपने 24 नक्का सिदार कंबो के कारण और शाधरन है ओश्यो जोदपूर बीका ने राजमार की दूसरी दिशा पर रेगिस्तान में यह मरुध्यान इस्तित हैं इस प्राचीन नगर शेत्र की यात्रा के दोरान बीचवीच में पढ़ते हुए रेगिस्तानी विस्तार वो छोटे-चोटे गाउं अतीत के लहराते हुए भूब आगों में ले जाते हैं ओशि दिल के गिनारे खड़ा भव्वे ग्रिश्मकालिन महल खूब सूरत बगेचों से घीरा हुआ है ब्रह्मन करने के लिए यह एक रमनिय इस्तल है कायलाना जील एक खूब सूरत जील है एवं आदर्स पेकनिक इस्तल है यहां नोक्याना सबस्वीधा उपलब्द हैं मारवार उत्सव कागा में सीतला माता का उत्सव और पीपर का गंगुवार मेला जैसे अनेक मेले यहां के प्रशिद हैं पंदर्वे सदी में निर्मित कीला और महले यहां आने बाले परेटकों के लिए आकरशन का प्रमुक केंद्र रहा है जोदपूर में कुछ प्रमुक उत्सव में हुआता जील के किनारे खड़ा भव्वे ग्रिसम कालिन महल खोबशूरत बगीचों से गिरा हुआ है ब्रह्मन कार्णी के लिए एक रमणी हिस्तल है कालायन जील एक खोबशूरत जील है यहां आधर्स पिकनिक हिस्तल है यहां नोक याना सुविधा उपलब्ध है परि जोदपूर रोड मार्ग से दिली हमदाबाद अज मेरे मनने सरों से जुड़ा है जोदपूर हवाई अड्डे राजस्तान के प्रमुख हवाई अड्डो में से एक है उद्ध्यों व्यापार के बात की जाये तो यहां इंजिनेरिंग और रेल की कारेसाला है वह साथ ही सू पड़े का सामान संग्मार्मर के पत्थर का काम और कालिनों की बुनाई प्रमुख है जुन-जुनु जीले का तो सबसे पहले आता है अपना महत्वपूर्ट अथे तो जुन-जुनु जीले का जो कुल शेद्रवल है वह है 5,928 वर्ग किलो मेटर जुन-जुनु जीले की जो जनसंक्या है वो है 21,49,658 और जुन-जुनो जीले का जो संभागिय मुख्याले है वो है चैपूर में अब भोगली किस्तती के महागे बात की जाये तो यहां के भोगली किस्तती 28.8313 डिग्री नौर्थ से 75.4 डिग्री इस्ट तक है जुन-जुनो सेखाबाटी राजस्त का सबसे बड़ा सहर है और जीला मुख्याले तो यह बात आपको ध्यान रखना है यह जो है सेखाबाटी जो राजस्तान है इस राजस्तान का सबसे बड़ा सहर है आपको ध्यान रखना है इतिहास जुन-जुनो सहर जुजार सिंग नहरा के नाम पर सन 1730 में बसाया गया थ नहरा लोगुक के प्रिशिद सरदार जुजार सिंग नहरा का जन्म समच 1721 इस्वी में विक्रम स्रावन महीने में हुआ था इनके पिता नवाब के यहाँ फोज के सरदार यानी पोस्तार थे उनकी हार्दे के इच्छा थी कि नवाब साही के खिलाब जाट लोग मिलकर बगावत करें सरदार जुजार सिंग सार्दू सिंग ने नवाब साही को समाप्त किया लेकिन उन्हें तिलक करने के बाद विश्वास घात कर मार डाला गया कला हम संस्कृति के वहां के बात की जाए तो ये राजस्तानी परमपरा हम संस्कृति के चाप चोड़ने वाले एक संभाग है सेना में जाने वाले मातर भूमी के लिए सहीध होने का जज़वा जैसा यहां दिखाए देता है साइध ही कहीं पर दिखाए दें यहां की हवेलियां उन पर की गई fresco painting प्रशिद है शिक्षा की बात की जाये तो प्रात्म के माध्य में एक शिक्षा है तो सरकारी स्कूल, M.N.G. शेत्र की कहीं स्कूल है तक्निक के सिक्षा के लिए engineering यां diploma college विश्व प्रशिद B.I.T.S. बिलानी और C.E.E.R.I. यहां के प्रमुक संस्तान है खनी जम क्रशिद की बात की जाये तो नहां पर सभी प्रकार के फसलों की खेती की जाती है खेतरी की तांबे की खदाने देश्ट में प्रमुक तांबा खदान है प्रमुक स्तल यहां है एक तो रानी सती का मंदिर विश्व भर्मेयर पहमसाई जुनजुनों में इस्तित है जुनजुनों में हजरत कमरुदिन साखी दर्गा एवं चंचलनाची तीला गंगा चमनी संस्कृति का जलक देता है इशावार दास मोदी की हवेली में भित्ती चित्रों की भविता के साथ साथ सैकिडों जरों को की चित्ता कर्षक छटावी दर्षनी हैं भित्ती चित्रों इस मारकों धार में किस्तलों और तलाबो आदी की विवित्ताओं का दर्षन कराने वाला अनुठाईयां सहर है यहां जयपूर से 180 किरोमेटर की दूरी पर तंसा दिल्ली से 245 किरोमेटर की दूरी पर इस्तित हैं जुन जुनों का निकर्टम एरपोर्ट जयपूर है यहां से जयपूर अजमेर दिल्ली आधी सरो से बस सेवाय उपलब्ध है उद्धियोग्यम वेपर के बात के जाए तो और उनम क्रेशियं आर खैंकर्मुक्त का एं महत्वीध रहां पर गर्वकिव्य हैं जालावार जी लेका से मुएतने उन्हाटवरकारंच ज्लेक उनुक्तरियमेर Ctrётब को सिर्ड़ में तरहाerd जालावार जी के लिए का जो संभागी मुख्याले है वो इस चित है कोटा में यहां की भोगोली के स्थिक अगर बात की जाये तो वह है 24.59 डिग्री नोट से 76.16 डिग्री इस्ट में जहलावार राजस्तान के दक्षिन पूर में इस्थित एक जीला है इसके दक्षिन भाग में पहाडियां तथा मेदान है यहां मालबा के पठार के एक छोडपर बश सा जन्पद है जहलावार हाडोती शेक्ट का एक हिस्था है अगर यहां के इतिहास की बात की जाये तो जहलावार में सो नगरा चोहानों ने परमारों से जहलावार को छीन कर अपनी राजदानी बनाया था जो एक सकतिस साली चोहान साशक था सन 1305 इसवी में कानहर देव ने तुरकी आक्रमन को विफल बनाया था ऐसी मानने तहे कि तुरकी तुरकों से कानहर देव का कई वर्सों तक संगर्ष चलता रहा और अंत में इसी संगर्ष में कानहर देव मारा गया इस प्रकार जहलावार पर खिल जी का अधिकार हो गया कानर देव की वीर्ता की गाथें आज भी मारवार के लोक जीवन में प्रतिध्वनित होती है कला संस्कृति की बात की जैते मालवी और हड भाशाय यहां प्रचली थे यह राजस्ताणी परमपरा ईंस संस्कृति की छाप छोनने वाले एक संभाग में आता है राजस्ताण की कला और संस्कृति को संजोई यह सहर अपने खुपशूरों चरोवरों कीलों और मंदिरों के लिए जाना जाता है पुरा दत्व की द्रश्टी से महत्वपून ज्हालरा पाटन के पास चंद्रावती नगर ताता खोवली गयों के पास पत्थर के इस्टूप यहाँ पर प्रमुख है शिक्षा की बात की जाये तो प्रात्र के मद्धिमिक शिक्षा है तो सरकारी एम नीजी सेट्र की कहीं स्कूल है तख्णिकी सिक्षा के लिए इंजिनेरिंगे एम डिप्लोमा कोलेज भी यहां मिलते हैं प्रमुकिस्तल यहां के प्रमुकिस्तल है गड़ महल जालावंस के राजाओं का भवे महल सहर के मद्धे इस महल के तीन करास्मक द्वार है गागरन खिला यह जो है काली सीन नदी और आहू नदी के संगम पर इस्तित गागरन फोर्ट जालावार की एक एतिहासिक धरोवर है शूरिय मंदिर जालावार का दूसर जुड़वा सहर जालरा पाटन को घाटियों का सहर भी कहा जाता है सहर में इस्तित सूर्य मंदिर जालरा पाटन का एक प्रमुक दास्मी इस्तल है जालावार जालरा पाटन सहर के बाहर जेण धर्म वो बोध धर्म से जुड़े मंदिर भी परेटकों को खूल लुबाते हैं इसमें चांद खेडी का दिगंबर जैन मंदिर और कोलवी स्थित बोध धर्म के दीन यान मत की गुफाएं काफी प्रशिद हैं चंबल एम नदियम जीले महा की नदिया कुन-कुन सी जीले पाई जाती हैं तो महा पाई जाती है एक तो चंबल एम कालिस्द यहां की प्रमुक्ततियां हैं सहर से करीब 6 किलो मेटर दूर प्रेश्ण सागर नामक विशाल सरोवर हैं गोंती सागर जालरा पाटन का यह विशाल सरोवर गोंती सागर के नाम से जाना जाता हैं इसके तरपर बना द्वार का अधिश मंदिर एक प्रम्मुक दर्जिनी इस्तान है यतायात्यम परिवान जालावार राष्ट्रे राजमार्क 12 परिश्ति थे जालावार का निकर्तम एरपोर्ट जेपूर है जालावार का नस्ती की रेलवे स्टेशन कोटा है यहां से जेपू तलवार आधी हर्बे अतियार बनाना यहां के प्रमकुद्यों के जैसल मेर जीले का तो स्टार्ट करते हैं महत्व पूंट अथे जैसल मेर जीले का कुल शेत्रफल है 38,401 वर्क किलोमीटर यह एक जांस में पूछा जाता है क्योंकि जो जैसल मेर है यह शेत्रफल की से राजस्तान का सबसे बड़ा जीला जैसल मेर है महां का शेत्रफल कितना है तो महां का शेत्रफल है 38,401 वर्क किलोमीटर जैसल मेर जीले की जो जनसंख्या है वो है 6,72,008 और जैसल मेर जीले का संभाग्य मुख्याले इस्तित है जोदपूर में यहां की भोगोलिक इस् शेत्र थार के रेगिस्तान में इस्तित हैं यहां दूर दूर तक इस्ताई वह इस्ताई रेत के उचे उचे टीले हैं जो की हवा आंधियों के साथ साथ अपना इस्तान भी बदलते रहते हैं थार के रेगिस्तान में इस्तित हैं जिसके कारण यहां पर रेत के टीले पाये ज इस्तित है जैसल मेर का संपूर्ण भाग रेतिला वो पत्रीला होने के कारण यहां का तापमान मई जून में आधिक्ता 47 डिग्री सेंटिग्रेड तता दिसंबर जनवरी में यूनितम 5 डिग्री सेंटिग्रेड भूंच जाता है इतिहास के अगर बात की जाये तो भारत के रावल जैसल द्वारा की गई थी रावल जैसल के बंसर जोने यहां भारत के गंटंत्र में परिवर्तर होने तक बिना वंच क्रम को भंग किये हुए साथ सो सत्तर वर्स सतत शाशन किया जो अपने आप में एक महत्वपूर्ण घटना है सलत्यनत काल के लगभग तीन सो वर्स के इतिहास में गुजरता हुआ यह राज्ये मुगल सामराज्ये में भी लगभग तीन सो वर्स तक अपने अस्तित्व को बनाय रखने में सक्षम भारत में अंग्रेजी राज्ये के स्तापना से लेकर समाप्टी तक भी इस राज्ये ने अपने वंस गोरव और महत्व को यथावत रखा भारत की श्वतंत्ता के पश्चात यहां भारतिय गंतंत्र में बिलीन हो गया अब यहां के कलायम संस्कृति की बात की जाए तो यह अधिकान स्कूओ का जल खारा है तथा वर्षा का एकत्र किया हुआ जल ही एक मात्र पानी का शादन है जैसल में राज्ये ने मूल भारतिय संस्कृति लोग से लिए समाजिक माननेता है निर्मान कला संगीत कला साइट्ते और इस्तापत्य आधी के मूल श्वरूपन बनाय अधिकी करें जैसल में बनायार राज्ये नेुग पानी की मारएं जैसल में यहां स्वरूपन लोग से लिए यह जैसल मेरर पानी कहनी हाले लोग से लिए सरि कि भाषा है चेत्रकला की दर्ष्टी से जैसल मेर का विस्तिस्तान रहा है शिक्षा जो है यहां पर प्रात्विक और माध्यमिक शिक्षा है तो सरकारी स्कूल है एमनीजी शेत्र के कई स्कूल है शांगी दास पाल क्रश्न गॉर्मेंट कॉलेज एक प्रमुक महाविद्या लहे जैसल मेर का इसके बाद आता है खाली जम प्रशी प्रशी यहां कम ही की जाती है मुख्य फसल बाज़रा है यहां सर उन चमडा नमक मुलतानी मिट्टी उन और भेड का व्यापार करने वाले कार्वा का प्रमुक के इंद्र है चूना पत्थर मुलतानी मिट्टी और जिप्सम का हनन्या पर होता है प्रमुक इस्तल है एक तो डिजर्ट फेस्टिवल यहां हर वर्ष जनवरी फरवरी में आयोजित किया जाता है जो प्रमुक आकर्शन ह जैसल मेर के प्रमुक इतिहासिक इसमारकों में सरुपर्थम यहां का कीला है यह 1155 इस्वे में निर्मित हुआ था यह इस्तापत्य का सुन्दर नमुना है इसमें 1200 घर है पंदरवी सती में निर्मित चेन मंदिरों के तोड़नों स्तंबों प्रवेश्थ वारों आधी पर जो बारिक नक्का से वह सेल्फ प्रदशी थे उन्हें देखकर दातों तलें उंगली दवानी पड़ती है कहा जाता है कि जावा बाली आधी प्राशीन हिंदू वह बोद उपनिवेशों के इसमारकों में जो भारती वास्तों मूर्ती कला प्रदशी थे उससे जैसर मेर के जैन मंदिरों के कला का अनोखा साम में है, नगर से चारमील दूर, अमर सागर के मंदिर में मकराना के संग्मयमर की बनी हुई जालिया हैं, जैसर मेर के पुरानी रास्तानी, लोदरवा पूरसी यहाँ पुराने खंडहरों के बीच के वग एक प्राचिन जैन मंदिर ही, का चोटे मंदिरों और धाल्मिक स्तलों से घिरी हुए एक सुन्दर जील है परिवहन और यतायाद जो है जैसल में रेलमाद वारा जोदपूर से जुड़ा हुआ है यहां रेलव सड़कदरा दो प्रकार के यतायाद के साधन उपलब्ध है उध्योग्यों व्यापण यहां पर आकरतीगेस की खोज की जैसल में शेत्र में हस्त सिल्पों चमडेखे बैग प्रशिद है जैसल में जीले में दूर दरज गयों में ग्रामिर महिलावं द्वरा कपड़े पर कसीधा कारी का कारे बड़ी पारिकी से किया जाता है जैपूर जीले का जो अपने राजस्तान की रास्थानी भी है जिससे पिंग सिटी भी कहा जाता है और जेपुर का एक अपना अलगी थियास है तो इसे के बारे में जानकारी लेंगे और जेपुर से अकषर में क्योशन बनती ही है इसकी जानकारी आप सभी को है तो स्टाट करते हैं सबसे पहला आता है अपना जैपूर महत्वपूर्ट अथे अब जैपूर जीले का कुल शैत्रफल एकजाम में पूछा जा चुका है और फिर आ सकता है तो आपको ध्यान रखना है जैपूर जीले का जो कुल शैत्रफल है वो है 14,068 वर्ग किलोमेटर जैपूर जीले के जनसंख्या है वो है 6,63,981 जैपूर जीले का संभागी मुख्याले जैपूर ही है जैपूर जिसे गूलाबी नगर के नाम से भी जाना जाता है भारत में राजस्तान राज्ये की राज रहा है जो प्राचीन रजवाड़ा था उसकी राजधानी भी जैपुर ही रहा है जैपुर अपने शम्रद्ध भवन निर्मान परंपरा शरस तंस्कृति और एतिहाशिक महत्वकर लिए प्रशिद हैं 1876 में ततकालिन महाराज सवाई राम सीग ने इंगलेन की महाराणी एलिजाबेट प्रिंस और वेल्स यूराज अलबर्ट के स्वागत में पूरे सहर को गुलाबी रंग से आच्छा दित करवा दिया था तबी से सहर का नम गुलाबी नगर या पिंक सिटी के नाम से इसको जा जापूर में है 45.82 डिग्री जेपूर सूखी जील के मैदान में बसा है इसके तीन और पहाडियों की चोटी पर पुराने कीले है यह बड़ा सूनियोजित नगर है बाजार सब सीधी सटकों के दोनों और है और इनके भवनों का निर्मान भी एक ही आकार प्रकार का है अब यहां के इतिहास के अगर बात की जाए तो जापूर का जो राजस्तान का एक नगर है यह एक पुरानी विराशत रियाशत के रूप में था जेपूर सहर भूर्थ पूर्व जेपूर रियाशत की राजधानी था जेपूर सहर की स्तापना 1728 में अमेरिके महाराजा जे 1818 इस्वी में एक संधी हुई जिसने ब्रिटेन वर्चस्व की स्तापना की और रियाशत में ब्रिटिस सेना पुनर व्यवस्ता ले आई श्वाधीन ता के उप्रान जेपूर रियाशत भायत में विलीन हो गई पुराना जेपूर थोड़े उठे हुए मैदान परिस्ते थे और पांच द्वारों के साथ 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 किलोमेटर लंबी पंक्तिवध दिवार से घिरा हुआ है जेपूर के आधुनिक सहरी योजना कारों द्वारा सबसे नियोजित और विवस्तित सहरों में कीना जाता है देश के सबसे प्रतिभा साली वास्तुकारों में इस सहर के वास्तुकार विध्यादर चक्रवर्ति का नाम सम्मान से लिया जाता है ये जो वास्तुकार थे ये प्रशिद्ध वास्तुकारों में माने जाते झादर चक्रवर्थि का नाम ध्यान रखना है कल्या हम संस्कृति के अगर बात की जाए तो यह मयं राजस्तानी परमपरां संश्कृति की छाप छोड़ने वाला एक संभाग है राजस्तानी चित्रकला की प्रभावी सेली का जय gewoon जयपूर से हुआ जो राजस्तान का दूसरा बड़ा राज्य था, हिंदुम जेन धर्म को मानने वाले लोग की संख्या सबसे अधिक है, सिक्क और इसलाम धर्म को मानने वाले भी अच्छी संख्या में है, या इसाय और पार्सी जो धर्म है, इसाय और पार्सी इसके अनुवाईयां कम पाये जाते हैं, अब सिक्षा के अ से अधिक इंजिनेरिंग सनस्तान, डिपलोमा कोलेजम अनिंडजी सनस्तान है, महराजय महारानी कोलेज यहां के प्रशित सनस्तान है, सवाई मांसिंग एक प्रमुक मेडिकल कोलेजम हॉस्पिटल है, खनी जों क्रशी के बाद की जाए तो क्वाच और फैल्सपार के भंडार जैपूर, सीकर, जुनजुनू, उदैपूर, पाली, अमसीरोही में भी बड़े पेमाने पर मौजूद है जैपूर के निकट राजावास गाओं में LPG के लिए विश्वक की सबसे लंबी पाइपलाइन लगाई जा रही है तो ये भी आपको ध्यान रखना है राजावास में लगाई जा रही है दो है इसके बड़े बंड़ा जैपूर जीले के मौरीजा बनौल, चेमू और रामपूरा में है काला डेरा जैपूर में ग्रेनाइट का उत्पाधन होता है राजास्तान में जैमिस्टन और जोगिक पार्क जैपूर में इस्तित है और राजस्तान में शर्वादिक उध्योगे की काईयां जैपूर जीले में ही इस्तित है तो ये भी ध्यान रपने हैं अब यहां के प्रमकिस्तलों की बात करें तो जैपूर में बहुत सारे दर्शनी इस्तल है तो उसके बारे में जानते हैं और यहां पर जो परेटन हैं वो भी काफी अच्छा है जैपूर सहर में बहुत से परेटन आकरशन हैं जैसे जंतर मंतर, जैपूर, हवा महल, सिटी पेलेस, गोविन देवजी का मंदिर, बीयम, बिरला तारा मंदर, आमेरका किला, जैगर दुर जैपूर के रोनक भरे वाजारों में दुकाने रंग फिरंगे सामानों से भरी है, जिनमें हतकरगा उतपात, बहुमुल्य पत्थर, हस्त कला से युक्त वनश्पती, रंगों से बने वस्त्र, मीनाकारिया भुशन, पीतल का सजावटी शामन, राजस्तानी चेत्रकला के न नागरा मोजरी जूतियां, ब्लू पोटरी, हाती दात के अस्तिसिल्प और सफेद संगमर्मर की मूर्तियां यहाँ पर मिलती है, जैपूर की यह विसेस्ता है, प्रशिद बाजारों में जोहरी बाजार, बापू बाजार, नहरू बाजार, चोडा रास्ता, त्रीपोलिया बाजार और M.I. रोड के साथ लगे, बाजार है, यहाँ पर बहुत फैमस बाजार है, जिसमें बहुत अच्छी अच्छी चीज़े मिलती है, इसके बाद आता है नदियम जीले, जैपूर में जलमहल, गलता, रामगरबांथ, चंदलाई, सांभर, चापरवाड़ा, जैपूर में एक अंतरस्त्री हवाई अध्डा है, उध्योग और व्यापार की बात की जाये तो जैपूर वानीचीक व्यापार केंद्र है, यहाँ के उध्योगों में इंजिनेरिंग और धातु कर्म, हद करगा बुनाई, आस्वनव, सीसा, होजरी, कालीन, कंबल, जूतो और दवाईयों का निर्मार प्रमुख है, जैपूर के विख्यात कलायम, हस्त सिल्प में आबोशनों की मीनाकारी, धातु कर्म चापे वाले वस्तर के शाथ साथ पत्थर, संग मर्मर, वो हाती धात पर नकाशी सामिल है, बड़े बेमाने पर उध्योग धंदों में यहाँ के चोड़े बेमानों के उध्योगों में मुख्ये हैं, जवारात, मीनाकारी तदा जवारातों की जड़ाई, खादी वग्राम उध्योग, हात का बना कागज, खिलोने, हाती दात, सांगा नेरी चपाई, बंदेज वर अंगाय का काम, लाग का काम, जूते बनाई, गोटा क इनारी का काम, यहां के पीतल के नकासी करने वाले तथा मूर्ती कारों की कला संपूर रोप से विख्यात है, जवारातों का प्रमुकेंद्र है, यहां रतनों की कटाई, वह बनाई, बड़ी कुशलता से की जाती, विशेश कर पन्ने की खरड़ के नगीने, मडिया, नीलम, मनाक, आधी बनाने में यह इस्तान विशेश प्रशिद है, यहां के हाती दात के खिलोने कला के दुरस्ते से बहुत सुन्दर बनते हैं, हाती दात की यहां की चूडियां भी बनाई जाती है, हाती दात से बने वस्तोय, मूर्तियां, खिलोने, श्रंगारदान, फूल पत्त या आधी विदेशों को भी काफी जाती है यहां के चांदी पीतल चंदन लकडी वह कुट्टी के खिलोनों में बहुत प्रशिद है और इनमें रंग भराई भी बड़ी कुसलता से की जाती है जैपूर की निकठी सांगानेर में कपड़ों की रंगाई छपाई तो तब बंध मध्यप्रदेश प्राचीन काल से चली आ रही है और यहां चीटे गुजरात वह मध्यप्रदेश उत्रप्रदेश में काफी लोग प्रिये हैं यहां की जो चीटे हैं वह वह जीला है डूंगरपूर उसकापन अध्यन करेंगे सबसे पहला आता है अपना महतवपून तथ्य तो डूंगरपूर जीले का जो कुईश रफल है वहे 3770 वर्ग किलोमीटर डूंगरपूर जीले की जो जनसंख्या है तो वहे 13,8546 और डूंगरपूर जीले का संभागी है मुख्याले उध्यपूर में है और डूंगरपूर शाक्षर्ता वाला आदिवासी जीला है और ये प्रश्न बार-बार एक्जाम में आता है जो डूंगरपूर है वो पूर्ण शाक्षर्ता वाला आदिवासी जीला है डॉक्टर नगेंद्र सिंग अंतराष्टे न्यायले में न्यायधीस का संबंद डूंगरपूर से है तो द बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट प्रश्न है ध्यान रखिएगा इसको भोगोलिक इस्तती डुंगरपुर के दक्षिनी भाग में इस्तित एक सहर हैं डुंगरपुर के भोगोलिक इस्तती 23.84 डिग्री नौत से 73.72 डिग्री इस्ट में है एतिहास चोहें डुंगरपुर क स्तापना हुई थी 12.82 इस्वी में रावल वीर सिंग ने की थी उन्होंने यह शेत्र भील प्रमुक डुंगरिया को हरा कर विजित किया था इसलिए इस जगर का नाम डुंगरपुर पड़ा वर्स 1818 इस्वी में इस्तिंडिया कंपनी ने अपने अधिकार में ले लिया था यह जगर डुंगरपुर प्रिंसली स्टेट की राजधानिता यहां से ओकर भाने वाली सोम और माही नदिया इससे उदैपुर और बासवाड़ा से अलग करती है नेजान रत्य राजस्तान की डुंगरपुर उदैपुर पाली व सिरोही शेत्र के में प्रशिद्ध लोग रत्यों में से एक है यह रत्य प्रशिद हिंदू त्योहार होली के तीसे दिन किया जाता है इस रत्य में भील जाती के इस्तरी जाता पुरुष लोग भाग लेते हैं डुंगरपुर की कला हम संस्कृति के अगर बात की जाए तो डुंगरपुर में मुख्यतह वागरी भा जाता है जो यहां के महलों और अन्य इतिहाशी की मार्थों में देखी जा सकती है यहां की मूल बोली है वागरी जिस पर गुजराती भाषा का प्रभाव देखा जाता है और दोस्तों यही क्योशन एक्जाम में आया था कि वह कौन सी बोली है जिसमें गुजराती भाषा क प्रभाव है तो वो बोली है वागरी और ऐसे भी क्योंशन पूछा जा सकता है कि जो गुज्जाती भाषा का प्रभाव रह वाली बोली है तो वो कौन सी है या ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो वागरी बोली है उस पर कौन सी भाषा का प्रभाव है तो इस पर गुज्जा चोरिया नाम का चोहार होता है। इनमें लड़के-लड़के मेले में आते हैं। इस मेले में वे अपने पसंदिदार व्यक्ति को चुने के कर लेते हैं। होलिया सबसे महत्वपून तोहार हैं होली के 15 दिन पहले ही धोल बजाये जाते हैं होली के दिन में लड़के लड़कया रथे करते हैं सिक्षा जो है या सुखारिय विश्विद्धल सनलग ननेक महा विद्धल है प्रात्मिक या माध्मिक सिक्षा है तू सरकार इस्कूल है यहां पर खनी जूम क्रशि की बात की जाय तो डुंगरपूर के आसपास का शेत्र अनी शेत्रों की तुलना में समतल और उपजाओ है माही डुंगरपूर की प्रमुक रदी हैं मक्का, गेहुं और चना दुंगरपूर की प्रमुख फसले हैं यहाँ पर महुआ नाम के शराप बनाई जाती है तो यह दियां रखना हैert महुआ नाम के सराप जो बनती है अपनी यास्थान में वो बनती हैं दुंगरपूर जीले में राजस्तान में सोना, मुख्यतव, मांसवड़ा वर डूंगरपूर में ही पाया जाता है डूंगरपूर में लोहायस्क, सीसा, जस्ता, चांदी और मैंगनीज पाया जाता है सोनाडी भेड राजस्तान में बासवारा, भिलवारा, डूंगरपुर, उदेपुर और चित्तोर गर में आधी जिलो में पाई जाती है इस भेड की मुख्य पहचान ये है कि इसके कान बहुत लंबे होते हैं तो इसके पहचान आपको जहां रखने है जो सोनाडी भेड है जिसके कान बहुत लंबे होते हैं और ये कुछ ही जिलो में पाई जाती है अपने राजस्तान में तो इनके नाम आपको ज्यां रखने है प्रमुकिस्तल जो हैं रास्ता पाल गुरु सिष्चे के बैदान की मिसाल काली बाई के प्राणत सर्ग है तो प्रसिद हैं मांडो की पाल फ्लोस पार बेनिफीशियन सन्यंत्र महां पर हैं गलियक और दाउदी बोरा संप्रदाय की गद्दी जहां हर वर्स और सभरता हैं बानेश्वर मंदिर डूंगरपुर से 60 किलोमेटर दूर हैं इस मंदिर में इस शेत्र का सबसे प्रशिद और पवित्र सिवलिंग इस्तापि महल गेब सागरजील आधियां पर है अगर नदियम जीलों की बात करें तो एक है गेब सागरजील और नदियां यहां पर सोम और माही परिवान और यतयात की बात की जाए तो दूंगरपुर पहुँचने के लिए सबसे बहतर विकल्प सडक मारग है नस्दी की रेलवे केशन रतलाम है जो देश के सब ही प्रमुक सरों से जुड़ा है निकर्तम हवायद्डा उदेपूर एं हमदाबाद है उद्ध्योगम व्यापर की बात की जाए तो जंगल बहुतायत है लकडी बनसपति प्रचूर मात्रा में है महीला सरकारी मिनी बैंक की स्तापना अगरपूर में खानन एक प्रमुक वेशाय है वह बासवाडा जीला बासवाडा जीले का आज अपन अध्यन करेंगे वहां का शेट्रफल क्या है महां की भोगली क्विसेस्ताय क्या है वहां पर स्कूल कैसे हैं वहां पर इसके अलावा एजूकेशन सिस्टम कैसा है तो हर पारे में अपन बासवाडा जीले से संबंधित बात करेंगे तो स्टाट करते सबसे पहला है अपना टॉपिक महत्वपूर्ण तथे में जो है बासवाडा जीले का कोई शैत्रफल है 5037 वर्ग किलोमेटर या किलोमेटर स्कॉर कितना है 5037 वर्ग किलोमेटर बासवाडा जी 1014 में बासवारा जिले का सम्भागिय मुख्याले वो उद्धेपूर में है और यही सबसे महत्रम है ऐसी ही प्रशना आते हैं आते हैं कि वैसे प्रसदोंते हैं कि सब्हम कीलाणिम्म राजस्तान के धक्षिनी भाग में इस्तित एक शहर है बासवड़ा कि भोगलिक स्थिति 23 डिग्री 33 नौर्थ से 44 डिग्री 27 एस्थ तक है और इसके बाद जो आता है वो आता है 23 डिग्री 55 नौर्थ से 14.000 डिग्री 45 इसमें है इसके बाद आता है यह गुजराथ और मद्ध्य परदेश दोनों राज़यों की सीमा के निकट है यह पूछ लिया जाता है कि ऐसा कौँ सा राज्य है जो हिनकी सीमाओं लगता है ऐसा कौन सा जीला है राजस्तान का जिनमें राज्यों के सीमय लगती है तो यह आपको ध्यान दखना है बासवाड़ा जीला राजस्तान के दक्षिनी भाग में गुजरात मद्य प्रदेश की सीमा से लगता हुआ जीला है इसे राजस्तान का चेरा पुंजी भी कहा जाता है ये जबासर बाड़ा जीला है इसे राजस्तान का चेरा पुंजी कहा जाता है बास के वनों के अधिकता के कारण इसका नाम बासवाड़ा रख दिया गया बासवाड़ा की प्रमुकस में जो है वहे कुशलगड, परतापुर, बागी दोरा, घाटोल और अर्थुना ये जो है बासवाड़ा के प्रमुकस में है इसके बाद आता है बासवाड़ा की स्ट्र लगोभा साफ के लिए बासवाड़ा करें की एसनी रास्तानी मेंного education क्याने भूल डूंगर्पूरना छी इस पहले पहले इसनी आईग मुख्याले जेले-कश्था means और भूत्पूरु बहस्वाड़ा रियाशत के प्रत्म प्रमुक जगमाल द्वारा अत्वा भील सरदार बाशिया भील द्वारा बसाया गया बताया चाहता है इसे सोध्यूपो का नगर भी कहते हैं क्योंकि यहां से लेकर बहने वाली माही नदी में अनेका अनेक से कला एन संस्कृती वास्वाड़ा में मुख्यत वागड़ी भाषा बोली जाती है ऐस्वाड़ा मुख्यत आदिवासी शैत्र में इसतिति थे आदिवासी शैत्र है ये धार्मी क्यों पुरा तात्विक दर्ष्टि से महत्वपूर्ण यह सर अब राजस्तान के खुप शूरत और मनोहारे सरों में गिना जाने लगा हैं, मात्रिपूरा सुंदरी मंदिर साताब्दियों से विश्ष्ट सकती शादकों का प्रशित उपाशना केंदर रहा है, यह सक प्रश्टि पीट पर दूर दूर से लोग आकर सीज चुकाते हैं, नवरात्री पर उपर इस मंदिर के प्रांगर में प्रते दिन विशेश कारेक्रम होते हैं, जिन्हें विशेश समारों के रूप में मनाया जाता है, तो मात्रिपूरा सुंदरी का जो मंदिर हैं, वो भी अब यहां पर सिक्षा तो यहां जो है सुखाडिय विश्विद्याले से सनलग अनेक महाविद्याले हैं, प्रात्मे क्यों माद्यमिक सिक्षा है, तो इसको प्रमुख है यहां पर इसके अलाव और कुछ नहीं है, खनेचम क्रशी, बांसवाडा के अर्थ्ववस्ता मुख दूर तलवाडा ग्राम में, से 5 किरोमेटर की दूरी पर उची रोल संकलाउंक से के नीचे, सगन हर्याली की गोद में, उम्राई के छोटे से ग्राम में, माता बाडी में प्रतिष्टित है मा त्रिपुरा सुंदरी, सक्तिपूरी, सिवपूरी तथा विश्नुपूरी ना इकटस्त ग्राम भवान पूरा में, इस इस्तान पर प्रतिवर्स बोहरा जाती के लोग, बड़ी संख्या में कर्तित होते हैं, माही परियोजना बांध की नहरों में, पाने वित्रन के लिए सहर के पास, निर्मित कागत, पिक अपवियर हैं, जो सेलानियों के लिए परिवहन और यातायात, बासवाड़ा पहुचने के लिए सबसे बहतर विकल्प सडक मारगी, राश्ट्रे राजमाग, आठ से नीजी वहन द्वारा भी उदेपूरी अहमदाबाद होते हुए बासवाड़ा पहुचा जा सकता है, बासवाड़ा अभी तक रेल माक्स से अगल बहुत आयत है, लकडी, वनश्पती, प्रचूर मात्रा में है, बासवाड़ा में खननम, कपड़ा, उध्योग एक प्रमप्वेवशाय है, धोलपूर जीले का, तो स्टार्ट करते हैं, धोलपूर जीला, सबसे पहला है जो अपना है महतोपूर्ट अथे, महतोपूर तथ्यों में आता है अपने धोलपूर जीले का चैत्रफल, तो वो है 3,084 वर्ग किलोमेटर, और जो धोलपूर जीले की जनसंक्या है, वो है 12,7,230 में, 2011 के जनगर्ना के अनुसार, और यहां का संभागिये मुख्याले जो है, वो इस्तित है भरतूर में, इसके बाद आत अपने भोगोलिक इस्ति, भोगोलिक इस्ति जो है 26.7 डिग्री नोट से 87.9 डिग्री, इस्ट में है इसकी भोगोलिक इस्ति, धोलपूर वर्तमान नगर, मूल नगर के उत्तर में बसा है, चंबल नदी की बार से बचने के लिए इसा किया गया था, जो धोलपूर है, यह वर्तमान जगा पर बसा हुआ है, यह उसके उत्तर में बसा हुआ है, क्योंकि जो चंबल नदी की बार आती थी, इससे बचने के लिए इसा किया गया था, धोलपूर जीला, 1982 में भरतपूर से अलग होकर जीला बना था, तो 1982 में से पहले यह जो था, भरतपूर का ही एक हिस सा था, लेकिन जब 1982 हुआ तो उसके बाद भरतपूर से अलग होकर एक नया जीला बना, एतिहास के अगर यहां की बात करें, तो धोलपूर एक पुराने एतिहासिक सहर के रूप में जाना जाता है, धवल देव के साशन के बाद इस सहर का निर्मान किया गया, इस सहर का नि लगा, धोलपूर भूत पूर जात रिया सत है, धोलपूर से निकट राजा मुचु कुंद के नाम से प्रशिद गुफा है, जो गंध माधन पहाडी के अंदर बताई जाती है, एट फोर्टी सिक्स एस्वी में यहां चोहान राजवंस ने साशन किया था, तो यह आपको ध भूलन देव ने बसाया था, इसका नाम धोलपूर था, अपबरंच होकर इसका नाम धोलपूर में बदल गया, तो इसका जो प्राचीन नाम था धोलपूर, लेकिन जिसे जैसे अपबरंच हुआ, इसका नाम धोलपूर में बदल गया, धोलपूर में भरतपूर के जात रा आदस्तान प्रदेश का इस्सा बन गया यहां कि कलायम संस्कृति के अगर बात की जाए तो यह ब्रज राजस्तानी परंपरायम संस्कृति की चाफ चोड़ने वाला एक संभाग है दोलपूर में सभी पर्वहर्स एम उल्लास के साथ मनाये जाते हैं सिक्षा के अगर बात की जाए तो प्रासने के माध्य में सिक्षा है तो सरकारी स्कूल, मिलिटरी स्कूल, एम नीजी शेतर की कई अच्छे स्कूल से धोलपूर में तकनीकी सिक्षा के लिए डिपलोमा, कॉलेज भी है खनी जम क्रशी की बात की जाए तो सभी प्रकार की क्रशी होती है याप पर धोलपूर महत पालित प्रमुक वसलों में बाज़रा, धान, गन्ना, गेहु, जो, डाले और लाल में चे बलवा जो पत्थर यहाँ पर मिलता है बलवा पत्थर वो famous है राजस्तान Explosives and Chemicals Limited धोलपूर का एक प्रमुक उध्योगी संस्तान है इसके बाद आता है धोलपूर के प्रमुकिस्तल तो धोलपूर के जो प्रमुकिस्तल है वो है मंदिर चोपडा महादेव यह एक एतिहासिक मंदिर है इस मंदिर में की गई वास्तु कला काफी खूपशूरत है मुचुकन सरोवर मुचुकन सरोवर का नाम राजा मुचुकुन के नाम पर रखा गया यह तालाब 38 प्राचीन है राजा मुचुकुन सूरे वन्स के 24 वे राजा थे चंबल सफारियम बोटिंग भी आके फैमस है नदियों जीले तो यहाँ पर दो नदियां एक तो गंभीरी और एक है चंबल और जील के अगर बात करें तो तालाबे साई को 24 किलोमेटर यहां से दूर है परिवहन और यातायाद धोलपूर रेलमार्क के जरिये देश के बाकिस्सों से जुड़ा है रेलमार्क द्वारा धोलपूर से दिल्ली 230 किलोमेटर की दूरी पर इस्ते थे सड़कमार्क द्वारा धोलपूर से भरतपूर से धोलपूर 113 किलोमेटर की दूरी पर इस्ते थे सबसे नस्दी के एरपोर्ट वहां पर आगरा का पड़ता है और आगरा से धोलपूर की दूरी है 60 किलोमेटर उध्योग्यम व्यापार के अगर बास की जाए तो धोलपूर में रेलवे कारेसाला तता उध्योगों में हत करगा गलीचा बुनाई वकाष का सामान बनाने की इकाया सामिल है दोलपूर के अर्थ ववस्ता मुखे रूप से क्रशी आधारित है दोलपूर का बलवा जो शेत्र में खनन किया जाता है प्रशिध है और 1920 के जासक में डाश्रपती भावन और सची वाले भावन नहीं दिल्ली के निर्मान में इस्तेमाल किया गया था चूरू जीले का तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला अपना आता है महत्रपूर्ण तथ्य जो चूरू जीले का जो कुल शेत्रफल है वो है 16,830 वर्ग किलोमेटर चूरू जीले की जो जन्संक्या है वो है 20,41,172 और जो चूरू जीले का संभागी ये मुख्याले है वो इ का नेर में इसके बाद आता है भोगवलिक इस्थती अब चूरू जीले की भोगवलिक इस्थती के अगर बात की जाए तो 23,30 डिग्री नौर्ट से 74,95 डिग्री इस्थ तक है ये चूरू उत्तर पश्चिमी राज्य राजस्तान का एक जीला है इसे थार मरुस्तल का द्व कहा जाता है अब यहां के इतिहास के अगर बात की जाए तो इस सहर किस्तापना चूहड गोत्र के एक जाट चूरू ने 1620 इस्वी में की थी चूरू का नाम उसी संस्तापक के नाम पर रखा गया है जिस इस्तान पर जाट सबसे पहले आकर बसे वह कोलेरा बास के नाम से ज कल आम संस्कृति के अगर हैं के बात की जाए तो यह राजस्तान ही परंपरा संस्कृति के चाप छोड़ने वाला एक संभाग है चूरू में सभी परहर ऐर से मुल्लास के साथ मानाया जाता है शिक्षा के बात कि जाए तो यहां राजस्तान, मिश्वी ज्याले से संलग में अन्नेक महाविद्याले है प्रात्मिक यह माद्यमिक सिक्षा है तो सरकारी स्कूल, नीजी शेत्र की कई अच्छी स्कूल है चूरू में तक्निकी सिक्षा के लिए इंजिनेरिंग एम डिपलोमा कोलेज भी है खालेजियम क्रशी की यहां की बात की जाए तो बाजरा गेहूं चनाओ सर्सों यहां की प्रमुक फसले हैं और प्रमुक इस्तल यहां पर जो है वह साला सरबाला जी यहां भगवान हनुमान का मंदीर है यहां मंदिर जयापूर वी का निरमार्ग फस तर्थ queries चूरू भारत के प्रमुक धार्मे की स्तलों में से एक है टाला चापर अभ्भ हारन प्रम्वड अबहहरन से हैं यहां मुख़यरण में कहई अन्य जानवर जैसे चिंका रा लोंवरी जंगली बिल्ली के वारों ने करवाया था ऐसे ही एक गुंबद 8 खंबा शत्री का निर्माण सन 1776 में किया गया था अगर यहां के नदियम जीलों के बारें बात कर तो चूरू विकानेर में दो ऐसे जीले हैं जहां कोई नदी नहीं है तो दोस्तों यह आपको ध्यां रखना एक तो चूरू और एक बीकानेर जहां पर कोई नदी नहीं है परिवन और यातायात सबसे नसदी की यहां का एरपोर्ट जो है वो है जैपूर चूरू से 189 किलोमेटर की दूरी पहस्तित है सबसे नसदी की रेलवे स्टेशन चूरू है दिल्ली जैपूर अजमेर आदे से चूरू के लिए सीधी बस सेवा है उध्योग और व्यापार्ट तो यहां पर हैंडलों बरतन एम नमक उतपादन और सीमेंट वेवसाय प्रमुक वेवसा फिले अपना महत्वपून्द अथ्य करते हैं आपन सैट्रफल जन संक्या और वहां का संभागिय मुख्याले तो चित्तोडगर जीले का जो कुल सैट्रफल है वो है 10,856 वारगू किलोमेटर चित्तोडगर जीले की जो जन संक्या है वो है दो हजार गयारा की जनगर्णा क पंद्रा लाग चम्वालिस अजार तीन सो बाण में और चित्तोडगट चिले का जो संभागिये मुख्याले हैं वो है उदेपूर में इसके बाद आता है भोगोली के स्तती अब भोगोली के स्तती जो है वाखी वो है 24.88 डिग्री नौर्ट से 74.63 डिग्री इस्ट में है चित्तोडगट राजस्तान का एक शहर है यहाँ सूरवीरो का सहर है जो पहाड़ी पर बने दुर्ग के लिए प्रशिद है यहाँ चित्तोड दुर्ग के भीतर ही चित्तोड नगर बसा है जिसके लंबाई साड़े तीन मील और चोड़ाई एक मील है जो चित्तोड दुर्ग है उसके भीतर एक चित्तोड नगर बसा हुआ है जिसके लंबाई साड़े तीन मील और चोड़ाई है एक मील और यह प्रश्ण ए इतिहास चित्तोड के सासकों में रियंतर युद्ध हुए इसलिए उसे कई बार उचणना पड़ा 1303 इस्वी में सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तोड पर आक्रमन किया इस अउसर पर महारानी पदमीनी तथा अन्ने वीरांग नाय अपनी कुल के सम्मान तथा भारती नायत्व की लाज रखने के लिए अगनी में कूत कर भश्म हो गई और राजपूत वीरों ने युद्ध में प्रान उत्सर्ग कर दिये प्राचेन चित्रकूट दूर्ग या चित्तोडगड कीला राजपूत सोरे के तियास में गोरपूर्ण इस्तान रखता है यहाँ कीला सात्वी से सोलवी सताब्दी तक सत्ता का एक महतोपूर्ण केंद्र हुआ करता था लगबग 700 एकड के शेत्स में फोला यहाँ कीला 500 फिट उची पहाडी पर खड़ा है यहाँ माना जाता है कि सात्वी सताब्दी में मोरी राजपूत के चित्रांगद मोरी द्वारा इसका निर्मान करवाया गया था चित्रागद का केला कहीं राजपूत के शाषन का साक्षिरा है जैसे मोरी, मोरे, प्रतिहार, परमार, सोलंकी, गही लोथिया, सिसोधिया चित्रागद केले के लंबे तिहास के दोरान इस पर तीन बार आक्रमन किये गए पहला अक्रमन सन 1303 में लाउद्दीन खिलजी द्वारा, दूसरा सन 1535 में गुज़ात के बहादूर सा द्वारा और तीसरा सन 1567 से 68 के बीच मोगल सा अकबर द्वारा किया गया था प्रते एक बार जोहर किया गया है हापर इसके बाद आता है कला अम जनस्कृति के अगर यहां की बात की जाए तो यह है राजस्तानी परमपरा अम जनस्कृति की चाप चोड़ने वाला एक संभाग है चितोरगर में सभी परभर से मुल्लास के साथ मनाये जाते हैं हस्त निर्मित खिलोने चमड़े के जूते और कपड़े यहां के फैमस है चितोरगर मेवार का प्रशिद्ध नगर जो भारत की तियास में शुश्योदिया राजबुतों की वीर गाताओं के लिए अमर है शिक्षा अगर यहां के सिक्षा की बात की जाए एजुकेशन फेल्ड की तो यहां राजस्तान विश्विद्याले से सनलगन अनेक महाविद्याले है प्रात्मिक अमाध्यमिक सिक्षा है तो सरकारी स्कूल सैनिक स्कूल एमनीजी शेत्र के कई अच्छी स्कूल्स है चित्तोरगड में तकनीकी सिक्षा के लिए इंजिनेरिंग एम डिपलोमा कोलेज भी है खनी जम क्रशी तो गेहूं गन्ना और कपास यहां की प्रमुक असले हैं चित्तोरगड सीमेंट उत्पादन में अग्रणी जीला है प्रमुक इस्तलों के अगर बात की जाये तो चित्तोरगड किला राजस्तान के इतिहास प्रशिद्ध चित्तोर में इस्तित्ध है यह किला जमीन से लगबग 500 फुट उचाए वाले एक पहाड़ी पर बना हुआ है परंपरा से प्रशिद्ध है कि इसे चित्रांगत मोरी ने बनवाया था आठवी सताब्दी में गुहिल वंसी बापा ने इसे अस्तगत किया पदमीनी का महल चोगान के निकट ही एक जिल के किनारे रावल रतन सिंग की पदमनी के महल बने हुए है एक चोटा महल पानी के बीच बना हुआ है जो जनाना महल कहलाता है वो किनारे के जो महल है वो मरदाना महल कहलाते हैं कीरतिस्तम महराना कुंभा ने मालवा के सुल्तान महमूद साखिल जी को सन 1440 ईश्वी में प्रतंबार प्रास्थ किया इसकी यादगार में इश्ट देव विष्णू के निर्मितिया किर्थिस्तम बनवाया था गोरा बादल की घूमरे पदमीनी महल से दक्षिनपूर में दो गुमबदाकार इमारते हैं जिसे लोग गोरा बादल के महल के रुप में जानते हैं काली का माता का मंदिर पदमीनी के महलों के उत्तर में बाए और काली का माता का मंदिर का सुन्दर उची कुडसी वाला विशाल महल है इस मंदिर का निर्माण संभव तह सातवी शाताबदी में मेवाड के गुहिल वंसी राजाओं ने करवाया था समित देश्वर महादेव का मंदिर गोमुक कुंड के उत्तरी छोड़ पर समित देश्वर का भववे प्राचीन मंदिर है जिसके भीतरी और बहारी भाग पर बहुत ही सुन्दर खुदाय का काम है इसका निर्माण मालवा के प्रशिद राजा भोश ने 22 विशाताबदी में करवाया था मीराबाय का मंदिर कुंब शयम के मंदिर के प्रांगर के में एक छोटा मंदिर है जिसे क्रश्न दीवानी भाती मती मीराबाय का मंदिर कहते है स्री सावर्याजी मंदिर चित्तोरगड से कुछ दूरी पर मंदफ या इस्तान पर है जिसे कृष्ण धाम भी कहा जाता है नदियम जीले गंबीरी बेड़ज वनास माही जाकम चितोरगड में बहने वाली प्रमुक न दिया है नहरगड जेल चितोरगड में इस्ते थे परिवहनोर यातायात चितोरगड कई प्रमुक सहरो जैसे उधेपूर, अतलाम, जैपूर, अजमेर आदी रेल द्वारा पहुचा जा सकता है चितोरगड का सबसे नस्दी के हवए अड़ा उधेपूर है दिल्ली, उदेपुर, चैपुर, अजमेर और अहमदाबाद आधिसी चित्तोडगर के लिए सीधे बस सेवा है उध्योग और व्यापार, चित्तोडगर सीमेंट उत्पादन में अग्रणी जीला है सोगर मील, एमकरशी, अन्ने आंके वेवसाय है बूंदी जीला, इसके बारे में आज अपन अधिन करेंगे तो सबसे पहला है अपना महत्वपून तथ्य महत्वपून तथ्य में एक तो आये का बूंदी जीले का शेत्रफल तो जो बूंदी जीले का शेत्रफल है, वो है 5550 km² यह यहां का शेत्रफल है बुनिज जिले की जनसंख्या है 2011 की जनगर्णा के अनुसार तो वो है 11,13,725 यहां की population है टोटल और यहां का जो संभागिये मुख्याले है यह कोटा है यहां का संभागिये मुख्याले यहां की भोगोलिक इस्तती के अगर बात की जाए तो यहां की भोगोलिक इस्तती है 25.44 डिग्री नौत और 75.64 डिग्री एस्ट में है और राजस्तान के दक्षिनपूर में इस्तित बुन्दी एकपूर और रियाशत एम जीला मुख्याले है इसके इस्तापना शन 12.42 इस्व में राउ देवाजी ने की थी तो इसके जो इस्तापना हुई वो की गई थी 12.42 इस्वी में राउ देवाजी के द्वारा बुन्दी जो है पहाडियों से घरा धीरा सगन बना चादित शुरम में सहरे अगर बुन्दी किस्ट्री की बात की जाए तो बुन्दी किस्तापना हुई 1242 में राउ देवा जी के त्वारा यहां के साशक जोते राउ सुर्जन हाडा ने अकबर के अधिनता स्विकार कर ली थी साह जहां के समय बूंदी के साशक चत्र साल हाडा ने दारा की ओड से धर्मत की लड़ाई में भाग लिया था किन्तु वह इस युद में मारा गया बूंदी अपने विशिष्ट चित्रकला सेली के लिए विख्या थे जो इस अंचल में मध्यकाल में विक्षित हुई बूंदी चित्रकला के विश्व में सिकार, सवारी, राम लीला, इस नानरत नाइक का विच्रन करते हुए हाती, सेर, हिरन, गगंचारी, पक्षी, पेड़ोपर, फुदक्ते, शाखाम्रग, आधी रहे हैं हडा सासक राउ देवा ने बूंदा को हडा कर बूंदी पर कबजा कर लिया, फिर इससे अपनी राजधानी बनाया, सन 1947 में भारत के शौतन्त होने तक बूंदी एक शौतन्त रियासत के रूप में कायम रहा यहां की कला और संस्कृति के अगर बात की जाए तो बूंदी चित्रकला, राज़पूत, राज़स्तान की राज़पूत, चित्रकला सेली में से एक है बूंदी के सेली में कजली आम वो पीपल के व्रक्षों के साथ साथ फूल पत्तियों और बैलों को चित्रित किया गया है मुगलों के अधीनता में आने के बाद यहां के चित्रकला में नया मोड आया यहां की चित्रिकला पर उत्रोत्तर मुगल प्रभाव पढ़ने लगा यहां कजली तीज गंगोर बूंदी मोट्सों यहां के प्रमुक्त योहार है सिख्षा के अगर बात की जाये तो यहां कोटा इम राजस्तान विश्विध्याले से सनलग अनेक महाविध्याले है प्रात्मिक और माध्यमिक सिक्षा है तो सरकार स्कूल भी प्रमुक है इसके बाद आता है खनी जम क्रशी बूंदी अर्थ विवस्ता मुखे रूप से क्रशी कपड़ा और परेटन उध्योक पर आधारित है पुद्योग राजस्ता में बूंदी की आर्थिक शम्रद्दी में एक निर्नायक भूमे का निभाता है अब यहां के प्रमुकिस्तलों के अगर बात की जाए तो तारागड का दूर्ग अरावली परवत परिस्तित है इसे बूंदी का किला भी कहा जाता है पूंदी के संस्तापक राउदेव हाराने इस सूदरड कीले का निर्मान कराए था बूंदी पहले स्तारागड कीले के निकर धाल परिस्तित थे और अपने भवFFे परमपरिक भित्ती चित्र और भित्ती चित्रों के लिए उलेकनि है बूंदी के की सीड़ी धार बावडिया प्रसिद है जिन में 1699 में बनी नाथा वज्जी की बावडी सबसे ज़्यादा फैमस है बूंदी नदियों जीले बूंदी की जो नदियां है और जीले है तो बूंदी में जीले है नवल सागर बधाई कुंड और जेट सागर ये तीन जीले बूंदी जीले में है बनाश कराई पारवती कालेशिंद ये नदिया बूंदी जीले में पड़ती है परिवहन और यत्यात की बात की जाए तो बूंदी रेल मार्ग से जुड़ा हुआ नहीं है जबकि नस्दी की कोटा रेलवे स्टेशन है जो 34-35 किलोमेटर से दूर है बूंदी सडक मार्ग से अजमेर्यम कोटा से जुड़ा हुआ है बूंदी का सबसे नस्दी के हवाय प्रमुक योगतान है यहां पर हस्ता सिंग को आस्ता सिल्प और पैंटिंग यांकि बहुत फैमस है वह बिकानेर जीला तो जानते हैं बिकानेर से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथे महत्वपूर्ण मा की विशेषता है तो सबसे भेलाता है अपना महत्वपूर्ण बिकानेर जीले का जो कुल शेत्रफल है वो है 27,244 वर्ग किलोमीटर बिकानेर जीली की जनसंख्या है 23,66,745 दो हजार ग्यारा के जनगर्ना के अनुसार और वहां का संभागिये मुख्याले है बिकानेर में और ये बात आपको ध्यान रख नहीं होगे हैं क्योंकि ये प् पूछ सकता है सुमेलित कीजिए एक तरफ जीले और एक तरफ संभाग तो ये बात आपको ध्यान रख नहीं है एक जम में आने लाइक प्रश्ण है इसके बाद आता है भोगोली खिस्तती बिकानेर जीले के जो बोगोली खिस्तती है वह 28 दिगरी एक मिनट नोर्थ से 33 दि जो है राजस्थान के उत्तर पस्चीमी भाग में इस्ति चीला है विकानेर के उत्तर में गंगानगर तता फिरोषपुर पस्चीम में जैसल मेर् पूर में नागोर एम दक्षिन में जोदपूर इसके बाद आता है यहां की जलवायू सूखी परन्तु अधित तर अरोग्य प्रद है गर्मी में अधिक गर्मी और सर्दी में अधिक सर्दी पढ़ना यहां की विशेषता है यहां में गर्मी में जब होती है तो बहुत अधिक गर्मी हो जाती है और सर्दी में बहुत अधिक सर्दी हो जाती है इसी कारण मैं जुन और जुलाई मास में यहां लू तथा पुरानी रियासत्ता बिकानेर सहर भूदपूर बिकानेर रियासत की राजधानी था लगवग सन 1465 इस्वी में राठोर चाती के एक राशपूत सरदार बिकाने अन्ने राशपूत चातियों का भूभाग इतना प्रारम किया सन 1488 ऐषवी में उन्होंने बिकानेर सवर का निर्मान किया तो 1488 ऐषवी में इसका निर्मान हुआ है अठारवी सताब्दी में मुगलों के पतन के साथ ही बिकानेर और जोधपूर की रियाषतों में बार बार लड़ाया होती रही सन 1818 इश्वी में एक संदी हुई जिसने ब्रिटिस वर्चेस्ट्वर की स्तापना की और रियासत में ब्रिटिस सेना पुनर विवस्ता ले आई राज्य के सेने सेवा में बिकानेरी उन्ट सवार सेना सामिल है जिसने बक्षर विद्रो के दोरान चीन और प्रतम विश्वीद के दोरान मध्यपूर में ख्यातियाज़ित कीती और ये प्रशन एक्जाम में पूछा जा सकता है ये आपको ध्यान रखने है जो राज्जी की जो सैन्ने सेवा है उसमें बिकानेर उंट सवार सेमा सेवा जो है वो सामिल है जिसने बक्षर विद्रों के दोरान चीन और प्रतम विश्विद्ध के दोरान मध्यपूर में ख्याते अर्जित कीती श्वाधीन ता के उपरांत बिकानेर रियाशक भारत में विलीन हो गई पुराना बिकानेर थोड़े उठे हुए मैदान परिष्टी थे और पांच द्वारों के साथ साथ 7 किलोमेटर लंबी पंक्तिबद्ध दिवार से गिरा हुआ है कला एम संस्कृती के अगरिया की बात करें तो यह राजस्तानी परंपरा एम संस्कृती की चाप छोड़ने वाला एक संभाग है राजस्तानी चित्रकला के एक प्रभावी शेली का जर्म बीकानेर से हुआ जो राजस्तान का दूसरा बड़ा राज्य है हिंदियों जेन धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या सब्शादिक है सिक्ख और इसलाम धर्म को मानने वाले भी अच्चे संख्या में है यहां इसायों पार्सी भाष्या के अनुयाई बहुत कम है मारवार सेली से सम्मंदित बीकानेर सेली का सरवादिक पिकाश अनुप सींग के साशनकाल में हुआ है तो यह आपको ध्यान रखने योगी बात है कि जो मारवार से लिए है इससे सम्मंदिक जो विकानेर से लिए है इसका सरवादिक विकाश जो हुआ था वो हुआ था अनूप सिंग जी के साशनकाल में यहां कि सिक्षा की बात करें तो बिकानेर में राजस्तान राज्ये का सिक्षा निदेशाले इस्तित है ये ध्यान रखना है महाविध्याले शिक्षा अकादमे की स्तर पर देखा जाएं तो तीन महाविध्याले मुख्यरोप से बिकानेर में हैं एक है महारानी सुदर्शना महाविद्याले, दूसरा है राजकी डूंगर महाविद्याले और तीसरा है गंगा शारदूर राजकी आचारे शंस्कृत महाविद्याले इसके अलावा कई vocational courses और degree college भी यहाँ है बिकानेर में तक्निकी सिक्सा के लिए एक सरकारी इंजिनेरिंग डिपलोमा college अन्य नीजी संस्तान है इसके बादा तक हनीजम क्रशी अधिकांस हिस्सा अनुपजावन जल्भून मरू भूमे का एक अंस है जगजगर रेतिले टीले हैं जो बहुत उचे हैं बिकानेर का दक्षिर पस्चे में मगरा नाम की पत्रिली भूमी है जहां अच्छी वर्सा हो जाने पर किसी प्रकार पैदावार हो जाती है मगरा नमकिस्तान पढ़ता है महाँ पर अगर महाँ पर बारिस हो जाए तो फसल हो जाती है वरना नहीं होती है यहां आधिकान्स वाज़ों में खरीब की फसल होती ही, यहां मुख्यतर बाजरा, मोट, जुआर, तिल और रूई है, रभी फसल अर्थाद गेहूं जो सरसों चना आधी केवल पूर्वी भाग दखी, सिमिते, बिकानेर में कोई नदी न होने के कर मुख्यतर नहरे, गहरे, नलकूपों से ही सिचाई की जाती है, वहाँ पर कोई भी नदी नहीं है, तो नहरों से सिचाई करते हैं यहां गहरे नलकूपों के द्वारा, बाजरा, जुआर, और दलहन यहां की प्रमुख फसले, यहां की जो प्रमुख फसलों के अंतरगत आती ही, वो आती है, बाजरा के आ जाने के करण नारंगी निम्बू अनार अम्रूत आदी फल भी पैदा होने लगे हैं यहां के प्रमुक इस्तल जो जो है वो है बिकानेर जीले के दर्षने स्थिलों में देशनो कर नी माता का मंदिर है जो बिकानेर के बसने से पहले बना है यह मंदिर चुहो के मंदिर से नाम से फैमस है बिकानेर का मंदिर बिकानेर इस्तित राजस्तान राज्य अभी लेखागार देश के सबसे अच्छे और विश्व के चर्चित अभी लेखागारों में से एक है उस अभी लेखागार की स्ताप सन 1955 इस्वी में हुई और यह अपनी अपार्व अम्मुले अभिलेक मिती के लिए प्रतिष्टित है उटो का महुत्सव उटो की दोड उटो की कलाबाजी नरत्य और दूद देने की प्रतिष्पर्दा का एक दर्सनी अतियोहार है जो इस समारों का एक हिस्सा है उट महुत्स बना एक ऐसा पात्र है जिसमें पानी भरा जाता है होली से कई दिन पूर्व सुरू होने वाला रंगों का त्योहार विशेश रूप से दर्शनी है बिकानेर में होली का त्योहार 9 दिन तक मनाया जाता है तो ये भी ध्यान रकनी योग्ये बात है 9 दिनों तक महापड होली का फेस्टिवल मनाय जाता है नादियम जीले बिकानेर में कई कोई नदी नह होने के कारण मुख्यता नहरे गहरे नलकूपों से ही सिच्चे की जाती है बिकानेर में एक जील है उसका नाम है गजनेर जील परिवान और याताया तो बिकानेर जो है जोदपूर जेपूर दिल् बिकानेर जीले की सीमा जो है चूरू, नागोर, गंगानगर, हनुमानगर, जोदपूर वजैसलमेर सीमा को चूती है वही अंतराश्ट्रे सीमा पाकिस्तान से लगती है इसकी जो अंतराश्ट्रे सीमा लगती है वह लगती है पाकिस्तान से बेकानेर का सबसे नस्देकी हवायड़ा जोदपूर है उद्योग और वेपार के अगर बात की जाए तो पसु पालन निहां का मुख्य पैसा है परी जाते और रार जाती के मुसलमान इस धंदे में लिपते हैं भी पूछा जा सकता है कि जो परी जाते और राट जाते के जो मुसलमान हैं वो कौन सा धन्दा करते हैं या कहां पर पसुँआ का पालन करते तो बिका निर्चीले में भैडों के अधिकता के करण यहां उन बहुत होता है जिससे कंबल लाईयां आधि उनी सामान बहुत अच् लेके बने हुए सुनहरी काम के तरह तरह के सुन्दर कूप पे उटो की काठियां लाल मिट्टी के बर्दन आधियां बहुत अच्छे बनाये जाते हैं भिलवाडा जीले का भिलवाडा जीले की मुख्य विसेस्ता है क्या है वहाँ पे कौन-कौन से दूर को बगेरा पाये ज स्कौायर महां का शैत्रफल है भिलवाडा जीले की जो जनसंक्या है वह 24,10,459 महां की जनसंक्या है और महां का जो संभागिये मुख्याले है वह है अजमेर में तो ये बात आपको ध्यान रखनी है इसके बाद आजाती है महां की भोगोलिक स्तती अगर कोई जोगरुफी जरूर जरूर पूछा जाता है हर एक्जाम में अब जो आर्पी से सेकंड करेंट का एक्जाम निकला है सामन्य विज्ञान का उसमें भी पूछा गया था तो आपको ध्यान रखनी है भोगोलिक स्तती बोगोलिक स्तती 25 डिग्री 25.35 नोट से 24.63 डिग्री इस्ट है इसका राजस्तान प्रांत का एक सहर है यह सहर ग्यारवी सताब्दी से भी पुराना माना जाता है कर्णल जेमस्टोर ने अपनी पुस्तक एनल्स एंटीक्यूटी जो राजस्तान में इसका उल्लेक किया है जो कर्णल जेमस्टोर ने जो पुस्तक लिखी थी एनल्स एंटीक्यू उद्यों का एक प्रमुक केंद्र है बिल्वाडा जो है यहां पर सूतिवस्त उद्यों का बहुत विकाश हुआ है और यह जो है सूतिवस्त उद्यों का प्रमुक केंद्र माना जाता है इसके बाद आता है 1948 में राजस्तान का भाग बनने से पूरू बिल्वाडा बोदपूर उदेपूर रियाशत का एक हिस्सा था फिर अताया का इतिहाश इतिहाश जो है बिलवाडा सहर मध्य दक्षिन मध्य राजस्तान राज्य पस्ची मोतर भारत में इस्ति थे बिलवाडा के स्तापना करीब 300 से 400 साल पहले हुई थी बिलवाडा के सासकों में यंतर युद्ध से कई बार उजड़ना पड़ा एक समय मिया भीलो की बड़ी तादात पाई जाती थी इसी कारण इस्तान का नाम बिलवाडा पड़ गया इसके आसपास का शेत्र उच्चा और पठारी है जिसकी धलान वना च्छादित परवत्ती पुर्वत्तर की और है इसकी जो धलान है फो ए परवत्ती पुर्वत्तर की और 1948 में राजस्तान का भाग बनने से पूर भिलवाडा भूतपुर उदैपूर रियाärशत का एक हिस्चा था इससी पहले जो राजस्तान का भाग बना इससे पहले यह उदैपूर रियासत का हिश्चा था यहां की गल्यां सन्सकृति के बारे में जाने, तो यह है राजस्तानी परंपरम सहस्कृति के चाप फोड़ने वाले एक संभाग है, बिल्वाडा में सभी पर्व हर से मुल्लास के साथ मनाया जाते हैं, सिक्षा यहां राजस्तान विश्व विध्याले से सलगन अन्यक विश्व विध्याले है, प्रात्मि विशव विद्यालें से संवंन्द MLV राच्कि महाविद्याले MLV टेक्सटायल और MMM कन्या महाविद्यालें समेत कई महाविद्यालें यहाँ पर है खनी जयॉंप करशी मक्का, गेहूं और कपास यहां की प्रमुकसलें यहां इधन, कोईला और इधन और कोईले की विक्री योग की उत्पाद है और जबकि बेरलियम अब रखो आयक का भी काम यहां पर होता है इसके बाद आता है प्रमुकिस्तल हरनी महादेव भिलवाडा के प्रमुक धार्मिकिस्तलों में से एक है विशाल पत्थर के नीचे सि सिव्रात्री के आउस्वार्थि की हिसवारा पर यहां तीन दिनों तक महिले को अज़य और मेले को प्रमुक है , यह पार महत अपुल में महनल बिलवारा कोटा मार्क पर इस्तित है यहां एक ख कर रहा गया था जोगनिय माता जोएं बहुत ही अच्छा इस्तान है बिल्वाडा में त्रिवेणी बिल्वाडा सहर से 40 किलोमेटर की दूरी पर इस्ते थे त्रिवेणी में तीन नदियां बाड मनाली और बादच आपस में मिलती हैं इसलिए इसको त्रिवेणी कहा जाता है इसके बाद है मंडलगर किला जो है बिल्वाडा से 52 किलोमेटर की दूरी पर इस्ते थे यह किला एक किलोमेटर लंबा है इसकी जो लंबाई है वो है एक किलोमेटर तो ये भी पूछा जा सकता एकजाम में तो आपको ध्यान रखना है सावपूरा का भारत को शौतन सुता दिलाने में विशेश योगदान राय या अंतराष्ट्रे राम्ज में ही संप्रताय का प्रमुक के इंद्री था सावपुरा या इस दित 700 साल पुरानी पैंटिंग के लिए भी प्रशिद्ध है इसके बाद आता है नदियम जीले तो यहां पर जो नदिया है वहीं यहां पर बहुत सी नदिया है बनास है, बेड़च है, कोठारी है, मानसी है, मैनाली है, चंदरभागब है वह नागदि है यー बिल्वाडा में भैनने वाली प्रमुक नदिया हैं तो आपको ध्यान रखना है इनके नाम ऐसे भी पूछाशि सकता है कि निम्ले में कोण से नदी बिल्वाडा में नहीं भैती है या उस नदी का नाम बताऊ जो बिल्वाडा में भैती है या सुमेलित करने वाला करशन भी बूछ सकता है नदी और जीले तो आपको ध्यान रखना है मेजा जील बिलवाडा से 17 किलमीटर की दूरी पर इसते थे परिवाण और यातायत की बात करें तो बिलवाडा कई प्रमुक सहरो जैसे दिल्ली, उदेपूर, इंदोर, खांडवा, रतलाम, जैपूर, अजमेर और अहमदवबाद आधी रेल द्वारा जुड़ा हुआ है आधी से ही रेल के माध्यम से जुड़ा हुआ है रेल उदेपूर, जैपूर, अजमेर और अहमदवबाद और जोदपूर, कोटा, आधी से बिल्वाडा के लिए सीधी बस सेवा दी गई है अब उद्ध्योग हम प्यापार की बात करें तो बिल्वाडा राजस्तान के प्रमुक उद्ध्योगिक सहरो में से एक है बिल्वाडा क कपड़ों के प्रमुक ब्रांट जैसे बी एसल मयूर सुटिंग और सुजो की सुटिंग का उत्पादन होता है बिल्वाडा के उद्ध्योगों में सूती वस्टो खत करगा और होजरी और धातू के वर्णन वर्तन विसेश का जो टिन के वर्तन होते हैं वो बनाने के उद् oi, उसके बारे में कुछ महतोगं तथे उसकी भोगोली किस्तते उसकी जन्संक्या और उसके बारे में और बे बहुत कुछ तथे तो स्टार्ट करते ARE सबसे पहला है अपना महतोपूर्ट अथ्छे तो महतोपूर्ट अथ्छे में जो आता है वो है भरतपूर जीले का शैत्रफल पांच हजार छेचाट किलोमेटर स्क्वाइर वहां का शैत्रफल है और वहां के जो जनसंख्या है 2011 की जनगरना का नुसार वो है 25,99,121 वहां के जनसंख्या है वहां का जो संभागिये मुख्याले है वो है भरतपूर में तो ये आपको ध्यान रखने की बात है इसके बाद आता है भोगोली किस्तिति भोगोली किस्तिति से related question exam में आ चुका है और फिर आ सकता है तो जो भरतपूर की भोगोली किस्तिति है वो है 27 डिग्री 22 मिनट नोर से 77.48 डिग्री इस्ट है भरतपूर राजस्तान का एक प्रमुक सहर होने के साथ देश का सबसे प्रशिद पक्षी उध्यान भी है यह राष्ट्रे राजस्तानी शेत्र का हिस्सा भी है तो यह भी आपको ध्यान रखना है यह एक तो सबसे प्रशिद पक्षी उध्यान है और यह राष्ट्रे राजस्तानी शेत्र का हिस्सा है इसके बाद आता है इतिहाश महा किस्त्रे क्या है किस तरस इसका नाम पड़ा, किस ने इसकी स्तापना की तो भरतपुर की स्तापना जाट साशक राजा सूरज मलने की थी और यह जाटों का गड के लाता है भरतपुर का नाम करन राम के भाई भरत के नाम पर किया गया लक्षमन इस राज परिवार के कुल्देव माने गए हैं भरतपुर सहर की स्तापना ठाकोर चूडामान सिंग जाटने की थी लेकिन बात में साशक राजा सूरज मेलने इसे सजया और सवारा तो इस्तापना करने वाले जो थे ठाकोर चूडामान सिंग जो की एक जाट थे इसके बाद है कलायम संस्क्रिती तो भरतपुर में होली जो है भरतपुर की बहुत फैमस है भरतपुर में होली एक प्रमुक पार्व है एवं यहां अंतराष्टे इस्तर का दो दिवसी ब्रज होली महत्सो प्रतिवर्स आयजित किया जाता है यहां की भाषा में ब्रज भाषा की चाप है और भरतपुर में सभी पार्व हर से मुलास से मनाय जाते हैं इसके बाद आता है सिक्षा, बरतपुर में जो सिक्षा है, यहां राजस्तान वेश्य विद्ध्यालें से सललय हैं प्रादम्ने गये माध्यमी शिक्षा अइटो सरकारिम नीजी शेत्र की कई अच्छी स्कूल है बरतपुर में टकनेकी सिक्षा के लिए एक सरकार in इंजिनेरियम डिप्लोमा कोलेज है खनी जम क्रशी भरतपूर उत्तर और दक्षिन में भी लग पहाडी शेतर में एक विस्तर जलोर मैदान में इस्तित थे बाजरा चना जो गेहूं और तिलहन यहां की प्रमुक वसले हैं इसके बाद आता है प्रमुक हिस्तल भरतपूर रा के दुलब सारस यहां आते हैं बरतपूर राष्ट्र उत्यान केला देव घना के नाम से भी जाना जाता है केला देव नाम भगवान सेव को समर्पित मंदिर के लिए गया है जो इस उत्यान के बीच में इस्तित है लोहागड जो है लोहागड के ला एक अभेद्य खिला है जिसे महाराजा सूरजमल ने बनाया जिसके दोनों तरफ मजबूत अरवाजे जिनमें नुकिली लोहे की सलाखे लगाई गई है एवं खाई के साथ मोटी दिवार है डीक का किले का निर्मान राज्जा सूरजमल ने कुछ उचाएपर करवाया था किले का मुख्या करसन है यहां की वोच टावर जहां से न केवल पूरे महल को देखा जा सकता है बलकि नीची सहरा का नजरा भी लिया जा सकता है यहां की नदियां जीले तो इसमें जो नदियां पड़ती है वो है चंबल बान गंगा पारवती और गंभीरी और यहां की जो जीले हैं वो है पोकर ए कि वाद आता है परिवान रहता है तो भरतपूर रेलवे के जरिये दिल्ली अगर्व जेपूर से जुड़ा है बारति बसों के जरिये दिल्ली आगरा और जेपूर से और निकरतम हवाय अड़ा और मोटर काड़ी बनाने के कारखाने सामिल है भरतपूर के हातिदा चांदी या चंदन की रकड़ी के अत्ते वाले हाथ से बने चवर प्रशिद हैं 12 जीले का इससे पहले आपने अजमेर अल्वर और 12 जीले का दिन कर लिया है अज अपना धिन करेंगे बार्ड मेर जीले का तो जानते हैं इसके बारे में आज का है सबसे पहला है अपना महतवपूर्ण तत्ये तो जो बार्ड मेर जीले का जो कुल शेत्रफल है वो है 28,387 वर्ग किलोमीटर बार्ण में जीले की जो जनसंख्या है वो है 26,443 और जो बार्ण में जीले का संभागी है मुख्याले है तो वो है जोदपूर में और ये सबसे महतोपून बात है जो आपको ध्यान रखनी है इसके बाद आता है भोगोली किस्तिति अब जो कल का एकजाम हुआ था उसमें भी भोगोली किस्तिति से रिरेटेड क्योशन पूछा गया था तो अगर क्योशन पूछ लिया जाता है तो आपको ये भी याद रखने योगे बात है भोगोली किस्तिति है उतरे अकसांस 24 और 58 मिनट से 26 बतीस मिनट और पूर्वी देशाधर 17 से 55 मिनट और 22 मिनट के मत्दे इस्तित है धार मरुस्तल का एक भाग बाढमेर जीला और राज़स्तान के बस्ची में इस्तित है ये भी आपको ध्यान दखना बाडमेर उत्तर मेर जैसर मेर जीले दक्षिन में जालोर जीले पूर में पाली और जोदपूर जीले तता पस्चिम में पाकिस्तान से घिरा हुआ है इसके उत्तर में जैसर मेर है, दक्षिन में जालोर है, पूर में पाली है, जोद्पुर है और पस्चिम में पाकिस्तान है यहां का चो इतिहांस है बार्ड मेर की स्टापना यहां के तेरविष अतापदी के शाशक बहादा राउ परमार के नाम पर हुई तब इसे बहाद मेर कहा जाता था लेकिन दीरे दीरे नाम में अपभरंस हुआ संसोधन हुआ और इसका नम बार्ड मेर हो गया इसके बाद है कला एहम संस्क्रती बार्ड मेर की यात्रा की एक खाशे दीह भी है कि हम यह हमें राजस्तान के ग्रामिन चीवन से रूबरू कराता है यात्रा के दोरान रास्ते में पढ़ने वाले गाउं पारंपरिक पोसा के पहने लोगों और रेत पर पढ़ती शुनरी नूरम चवी आखों में बश जाती है मार्ष के महीने में पूरा बार्ड मेर रंगों से भढ़ जाता है क्योंकि वह वक्त बार्ड मेर महोत्साव का होता है यह वक्त यहां आने का सबसे सही समय है अगर कोई वहाँ जाना चाहे तो सिक्षा यहां राजस्तान विश्व इ spokesperson विपतोमा कोलेज भी है और खानीच क्रशी बारमेर में क्रशी मुक्यता कम ही की जाती है ए裏 बाजरा बान मेर की प्रामुक फशल है वह बार्ड मेर की बाजरा पसु पालन मालानी का एक प्रमुक शेत्र ws यहाँ पर इस्तिक जैन मंदिर और हिंदु मंदिर जसोल के मुख्य आकर्षन हैं यहाँ एक चमतकारिक देवी माता रानी भटी आनी का मंदिर है जान सिंग की बेरी यह ग्राम सिव गड़रा रोड मार्क पर सिव से 43 किलोमेटर पर आया हुआ है और यहाँ एक संची आय माता का मंदिर है जिसे मेरा ग्राम कहा जाता है खेड जो है राठोडवन्स के सस्तापक राव सिहां और उसके पुत्र ने खेड को गुहिल राजपूतों से जीता और यहाँ राठोड़ों का गड़ बनाया रंचोड़ जी का विश्नु मंदिर यहाँ का सबसे प्रमो काकरशन है इसके बाद आता है किराडू किराडू जो है पहाडी तराएं में हात्मा गाउं के पास इसते थे किराडू 1161 इस्वी के सिलालेक से पता चलता है कि पहाली स्तिस्तान का नाम किरत कूप था किराडू को राजस्तान का खजुराओ का जाता है और जो खजुराओ है वो मत्य प्रदिश में और राजस्तान का जो खजुरा हुए वो की राडू है जो बाड मेर डिस्टिक में परता है मलीनात मेला राठोर राजवन्स के रावल मलीनात के नाम पर मलीनात मेला राजस्तान के सबसे बड़े पसु मेलों में से एक और ये क्योशन भी पूछ लिया गया है एक्जाम में मलीनात मेला राज्तन का सबसे बड़ा पसु मेला कुन सा है मलीनात मेला है कहां भरता है बाडमेर जीले में भरता है किसके नाम पर रखा गया है तो राठोर राजवन्स के रावल मलीनात जी के नाम पर है मेवा नगर तो यहां तीन चेन मंदिर हैं इन में से सबसे बड़ा मंदिर नाकोड़ा पाशोनात का समर्पित है और मली नात के नाम पर ही इसका नाम महेवा नगर पड़ा जो की कालांतर में मेवा नगर हो गया है तिलवाड़ा पसुमेला लूनी नदी के तड़ परिस्ते तिलवाड़ा गाउमी यह मेला लगता है यह जीले का प्रमुख पसुमेला है इसके बाद आता है नकोड़ा पाशवनाथ पचपद्रा तशील के मेवानगर गाउमे एक मेला लगता है ये इस्तान बालोत्रा सहर से 10 किलोमेटर की दूरी पर है यहाँ पर नकोडा पार्शुनात का जेन मंदिर है जिसके जारो और का वातवरत काफी सुन्दर है हरलाल जाट का मेला यह मेला भले ही सिक्षित वर्ग तक सिमित हो लेकिन बल्देव नगर का सबसे पवेत रिष्तान है फो जी ओ का देवता भी कहा जाता है क्योंकि हले से सबसे ज्यादा पोजी बनते हैं जाटो का सेर इस उपनाम से हरलाल को जाना जाता है इसके बाद ही सिंधरी पसुमेला लुनी नदी के तडप इसते सेंड धरी गाउं में यह मेला लगता है यह जीले का प्रमुक पसुमेला है यह मेला मरोन अंजक द्रस्टी से काफी मातपून है इसके बाद ही नदी अं झीले तो लुनी शूक्डी नदी यहाँ पर है इसके बाद है परिवहन और यातयात बाड मेर रेलवे के जड़िये जोदपूर से जुड़ा है बाड मेर बसों के जड़िये जैसल मेर और गुजरात से जुड़ा हुआ है निकटम हवाय अध्या का जोदपूर है उध्योग और व्यापपार यहां पर नमक और खुटिर बिल्कुल भी नहीं आएगी क्योंकि डिस्टिक वाइज अगर आपनको किसी चीज का पता चाल जाता है तो वो डिवाइड हो जाती है चीज और डिवाइडेशन से हर चीज चल दी याद हो जाती है तो सबसे पहले जानेंगे आंके महात्वपूर्ण तथे अलवर जीले का ज 2011 की जनगर्ना के अनुसार वो है 36,7999 और अलवर जीले का जो संभागी मुख्याले है वो जैपूर में है जबकि अजमेर का जो संभागी मुख्याले था वो अजमेर में ही था लेकिन इसका जैपूर में है तो ये आपको ध्यान रखने वाली बात है और अलवर का प्राची अब इसकी भोगोली किस्तती क्या है तो भोगोली किस्तती में जो है उत्तर से तो आता है 27 डिग्री 20 मिनट और पूर से 26 डिग्री 23 मिनट इसकी भोगोली किस्तती है यह राश्ट्रिय राजधानिक का हिस्सा भी है अलवर परवत सेन्यों की तलहटी में बसा अलवर पूर्वी राजधान में काश्मीर के नाम से जाना जाता है तो ये महतुपून बात है जो आपको ध्यान रखनी है इसके अलावा परेट अकों के लिए सदे हुए आकरशन का गेंजर रहा है अलवर अलवर को राजस्तान का सिंग्य द्वार कहा जाता है और ये प्रेशन पूछा गया था एजी प्रेशन है लेकिन पूछा जा चुका है एक जाम में तो ये ध्यान रखना है अलवर जो है उसको राजस्तान का सिंग्य द्वार कहा जाता है अब इसके बाद है अलवर राजस्त तो अलवर एक इतिहासिक नगर है और इस शेत्र का इतिहास महाभारत से भी अधिक पुराना थे इसका जो इतिहास है वो महाभारत से भी पुराना माना जाता है महाँ भारत युद्ध से पोरू जहां राजा विराट के पिता वेडु ने मत से पुरी नामक नगर बसा कर उसे अपनी रास्थानी बनाया था आधुनी कलवर की स्थापना जो है जेपूर की प्रताप सिंग दोरा की गई जो आधुनी कलवर था उसके इस्तापना जेपूर की प्रताप सिंगो की गई थी भारते संस्क्रती का परचम फहराने वाले स्वा भिवेकाननद अलवर में पहली बार वर्स 1891 यज़ूमें आए स्वामे भिवेकाननद अलवर में दो बार आये थे पहली बार वर्वर्टाइस फavais 1891 में अलवर आये वो पूरे एक मैने तक यहां रहे तता दूसरी बार 1897 में वो अलवर आये थे इसके बाद निहां की कलायम संस्कृती क्या क्या है तो जो अलवर में हैं मुख्यता हिंदी राजस्तानी और खड़ी बोली जाती है यह आ जाती है महां की बोलिया अलवर का मिल्क केक भी बहुत प्रशित है और इस्तानिय लोगे से कलाकंद के नाम से उकारते हैं अलवर का जो मिल्क केक होता है उसे कलाकंद के नाम से भी जाना जाता है और यह बहुत फेमस है अल्वर के लोगों और संस्कृति उनकी शम्रद्य रिविद्था के लिए जाना जाता है अल्वर संगीत, मृत्य, कला और इस्तापत्य कला में शम्रद्थ है और एक रंगीन सहर है यहाँ एतिया से कीलो, महलो और हवेली की बड़ी संख्या के लिए घर है अलवर में भपंग वादेंतर राजस्तानी लोक गीत की पैचान है महां का जो वादेंतर यूज किया जाता है अलवर में वो है भपंग और यही महां के लोक गीत की पैचान है यह मेवाती संगीत संस्कृति की धरोवर है बपंग पादे अंतर के उस्ताज जुहूर खान में वाती माने जाते हैं अलवर से मन पसंद अबुसणों की करिदर किये आ सकती हैं यहां की हाथ की बनाय हुई पायल बहुत प्रशित है इसके बाद है सिक्षा अलवर जो है उत्तरी राजस्तान में सिक्षा का प्रमुक केंद्र माना जाता है यहां राजस्तान विश्य विध्याले सलगन अनेक महाविध्याले है यहां उच्छ सिक्षा है तो अनेक महाविध्याले मनीजी इंजिनेरिंग कोलेज भी है प्रात्मे क्यों माध्य में सिक्षा है तू सरकारियम नीजी शेत्र के कहीं अच्छे स्कूल्स भी वहाँ पर है अब खनीज और क्रशी तो अलवर जो है क्रशी विप्रन और यतायात केंट्रे यहां वस्तर निर्माण तिलहन तता आटा मीले एवं पैंट वर्निश वह मिट्टी के बर्तन बनाने के उद्धियों के यहां पर इस्तित है अब यहां के प्रमु किस्तल या दार्शनी किस्तल गहें जकते हो फट गंज गुंबद वहां पर है फट गंज का मकबरा पांच मंजिला है और दिल्ली में इस्तित अपने समकालिन सभी इमारतों से सबसे उच्छ कोटे का है माना जाता है अलवर का सीटी पैलेस जो है सीटी पैलेस एक खुबशूरत परिशर है गेट के पीछे एक मैदान में क्रश्न मंदिर है इसके बिल्कुल पीछे मूसी रानी की चतरी और अन्य दर्शनी स्तल है बाला किला भी अलवर में है सीटी पैलेस परिशर अलवर के पूरवी छोर की और इसके उपर अरावली की पहाड़िया है जिस पर बाला बाला किला बना हुआ है सीली सेड जील अलवर की प्रशीद और सुन्दर जील मानी जाते हैं तो अलवर में जो जील है वो है सीली सेड जील इसके अलवा वहां पर एक और जील है जै समन जील अलवर के सबसे करीब ज सिंग ने 1910 में पिकनिक के लिए करवाया था नैना भी राम सिली सर्थ जील के किनारे इस्तित महल में एक संग्राले हैं जिसमें हिंदी संस्क्रत और फार्सी पांडुलीपया तथा राजस्तानी वो मुगल लगुजित्रों का संग्रत रखा गया है अब वहां की नदी वो ज अरसा यह नदियां अलवर में हैं परिवहन और यतयात के बारे में अगर बात करें तो अलवर जेपूर दिल्ली रेल मार्क पर एक प्रमुक स्टेशन है रेल मार्क के अलावा राश्ट्री राजमार्क 8 से निजी वहान द्वारा भी जेपूर होते हुए अलवर पहुचा किलोमेटर और दिल्ली से 164 किलोमेटर की दूरी परिस्ते थे निकर्तम हवाय अड़मा का जेपूर और दिल्ली है इसके बाद है अलवर और जेपूर उध्योग और व्यपार महा का यहां वस्तर निर्मार तिलहन वह आटा मिलें पैंट वॉनिस्ट मिटी के मर्दन बनाने के उध्योग है नीम राना अलवर का प्रमक उध्योग एक नगर है नीम राना में आने एक मोटर मसीन एमन्ने उध्योग इस्तित है माइनिंग जो है वो यहां का प्रमक उध्योग है तो आज के इस राजस्तान जी ले के जो राजस्तान जी के जो अलवर का टोपिक है कादी पु दिंग